Hello everyone, welcome to byjus exam prep. मैं आप सभी का byjus exam prep पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं कंप्लीट current affairs फरवरी 2022 की। जैसे कि आप सबको पता है कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आपकी लास्ट 6 मंथ्स की current affairs और लास्ट 1 ईयर की current affairs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और स्पेशली अगर मैं आपसे बात करूं लास्ट 3 to 4 months की, तो वो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए दोस्तों फरवरी का पहला पार्ट मैं आपके साथ कवर करवा चुका हूं, उसकी पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल गई होगी। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों अब फरवरी के दूसरे पार्ट से। सब लोग तैयार हैं? जल्दी से बता दीजिएगा so that I could start the session. Ji good evening to all of you. अपने साथ दोस्तों कॉपी पेन लेके बैठिएगा, तभी दोस्तों आपको समझ में आएंगी चीज़ें, तभी आपके सामने चीज़ें अच्छे तरीके से क्लियर होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। और आप सबको बधाई है, byjus exam prep पर दोस्तों आपके लिए 60 डेज का क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है, जिसमें दोस्तों आपका कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे हम कवरेज कर रहे हैं। हमारे जितने भी फैकल्टी मेंबर्स हैं सारे अपने आप में एक्सपीरियंस फैकल्टी हैं दोस्तों। सब्जेक्ट वाइज आप आराम से प्रैक्टिस कर सकते हैं और लाइव मॉक टेस्ट के माध्यम से अपनी तैयारी को परख भी सकते हैं। तो डेली दोस्तों 6 से लेके बाकी जितना भी मेरा टाइम होता है उतना आगे बढ़ता है सेशन। वैसे 9 बजे तक का टाइम हमारा है, लेकिन मैं आगे आपको और सेशन लेता हूँ। तो हमारे यहाँ पे चेतन सर जी पढ़ा रहे हैं, मोहम्मद जावेद जी पढ़ा रहे हैं, इसके बाद अशपाल जानवा सर यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और अभिषेक सर यहाँ पे। तो सारे सर, चेतन सर हैं, जावेद सर हैं, सब अपने आप में आपको एक्सपर्ट यहाँ पे नॉलेज प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। सबसे पहला क्वेश्चन है, which Indian batter has secured second rank in the ICC women's ODI player ranking for batters? किस भारतीय बल्लेबाज ने बल्लेबाजों के लिए आईसीसी महिला ओडीआई खिलाड़ी रैंकिंग में दूसरा स्थान हासिल किया है? दोस्तों बात है फरवरी की, और यहां पे इंडियन बैटर का अगर मैं नाम लूं International Cricket Council women's ODI player में, दोस्तों नाम सामने आएगा मिताली राज का। किसका नाम सामने आएगा दोस्तों? मिताली राज का नाम सामने आएगा, याद रखिएगा। दूसरा स्थान इनके द्वारा प्राप्त किया गया। तो दोस्तों पहला स्थान किसने प्राप्त किया इस रैंकिंग में? तो याद रखें आईसीसी महिला ODI player ranking for batters के लिए दूसरा स्थान प्राप्त किया है आपकी एलिसा हीले ने। दोस्तों एलिसा हीले कहां की हैं? ए से एलिसा और ए से ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये कहां की आपकी ऑस्ट्रेलिया की आपको देखने को मिलेंगी। बाकी आप सब लोगों को आईसीसी के बारे में पता ही है दोस्तों। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, जिसको दोस्तों 1909 में फाउंड किया गया था, इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा कहां पे? दुबई। और आप सब लोग जानते हैं दोस्तों आईसीसी के जो चेयरमैन हैं, इनका नाम सबको जानकारी है ही दोस्तों, आपके ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले आपके ये चेयरमैन हैं दोस्तों आईसीसी के, याद रखेंगे। और ये संबंध रखते हैं आपका कहां से? न्यूजीलैंड से इनका संबंध है। इसके बाद अगर मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की बात करूंगा, मुख्य कार्यकारी अधिकारी की, तो इनका नाम आपको देखने को मिलेगा दोस्तों जॉफ जॉफ के साथ यहाँ पे आप लगा सकते हैं एलार्डिस, ठीक है, याद रखिएगा एलार्डिस की बात करते हैं। जॉफ साहब यहाँ पे दोस्तों आपके सीईओ हैं। और आईसीसी में टोटल मेंबर कंट्री की अगर मैं आपसे बात करूंगा दोस्तों तो 106 मेंबर देश आपके आईसीसी में आपको देखने को मिलेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि इस क्लास के लिंक को अपने साथियों के पास शेयर करें, जो भी आपके साथी हैं सबके पास इस लिंक को पहुंचाने की कोशिश करें। अपनी मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक भी करते रहें, सो that हमें पता लगता रहे कितने बच्चे एक्टिवली क्लास को देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका है, which institute has installed and commissioned one of the most powerful super computer in India, जिसका नाम है Param Pravega, having super computing capacity of 3.3 petaflops। दोस्तों किस संस्थान ने भारत में सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में से एक परम प्रवेगा को स्थापित किया और चालू किया, जिसमें दोस्तों 3.3 पेटाफ्लॉप की सुपर कंप्यूटिंग क्षमता है। सबसे पहले आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये पेटाफ्लॉप क्या होता है। दोस्तों पेटाफ्लॉप का मतलब होता है ऑपरेशन पर सेकंड। क्या मतलब होता है इसका दोस्तों? ऑपरेशन पर सेकंड हम यहां पे इसको मेजर करते हैं। तो पेटाफ्लॉप की अगर मैं आपसे बात करूं दोस्तों तो याद रखिए पेटाफ्लॉप का जो एक पेटाफ्लॉप की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो एक पेटाफ्लॉप आपका दोस्तों 1015 ऑपरेशन पर सेकंड कर सकता है। एक बार और समझें, एक पेटाफ्लॉप 1015 ऑपरेशन पर सेकंड कर सकता है। तो यह है आपकी परम प्रवेगा की कैपेसिटी और ये 3.3 टाइम्स और मल्टीपल आप कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये आपका यहाँ पे लाया गया है आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा। यहाँ पे आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा दोस्तों इस Param Pravega most powerful super computer को जो भारत में देखने को मिला, इसको दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल्ड और कमीशन किया गया है, याद रखेंगे। अरे बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई? क्लियर है बात दोस्तों? इस पर्टिकुलर सुपर कंप्यूटर से आपको पूछ ले कि डिजाइन किसके द्वारा किया गया, तो दोस्तों एक आपने सीडैक का नाम सुना होगा। सीडैक दोस्तों जिसकी फुल फॉर्म होती है centre for development of advance computing. Advance computing के लिए दोस्तों उसके डेवलपमेंट के लिए आपका एक सेंटर काम करता है सीडैक। इसके द्वारा दोस्तों ये आपका डिजाइन किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। एक बाकायदा ज्वाइंट इनिशिएटिव रहा, क्या रहा दोस्तों? एक ज्वाइंट इनिशिएटिव था आपका department of science and technology, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, और दोस्तों आपका एक मंत्रालय होता है मिटी, यानी कि ministry of electronics and information technology, ये बात याद रखेंगे, ठीक है। आपसे पूछ ले दोस्तों आईआईएससी बेंगलुरु के डायरेक्टर का नाम पूछ ले आपसे कि who is the director of IISc Bengaluru, तो याद रखिएगा दोस्तों इनका नाम है गोविंदन रंगराजन। क्या नाम है दोस्तों? गोविंदन रंगराजन आपके कौन है? याद रखिएगा, इस आईएससी बैंगलोर के डायरेक्टर के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका सेबी की बात करेंगे। सेबी ने दोस्तों अपनी 4 मेंबर की हाई पावर एडवाइजरी कमेटी को रीस्ट्रक्चर किया, दोबारा से उसका पुनर्गठन किया। 4 सदस्यीय उच्च शक्ति सलाहकार समिति थी दोस्तों। ये जो समिति थी आप लोगों की, ये settlement orders and compounding of offences के लिए बनाई गई थी। मतलब दोस्तों निपटान आदेश और अपराधों के कंपाउंडिंग पर ये जो 4 मेंबर कमेटी बनाई गई थी सेबी के द्वारा, इसके हेड का नाम आपको बताना है दोस्तों। इसके हेड आपको याद रखने हैं जय नारायण पटेल। कौन है दोस्तों? जय नारायण पटेल। ये दोस्तों आपके भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं आपके कलकत्ता हाई कोर्ट के। कलकत्ता हाई कोर्ट के भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश के रूप में आप देखेंगे दोस्तों जय नारायण पटेल को। इनसे पहले कौन थे? इनसे पहले थे दोस्तों विजय सी डागा। कौन थे? विजय सी डागा। और ये बाकायदा जो पैनल आप देख रहे हैं, जो मेंबर बनाया गया है, ये दोस्तों सेबी की सेटलमेंट प्रोसीडिंग्स यानी कि उसकी सेटलमेंट की जो प्रक्रियाएं हैं उसके ऊपर यहाँ पे काम करेगा। जो उसके निपटान है उसकी प्रक्रियाओं के ऊपर ये काम करने की कोशिश करेगा। अगला क्वेश्चन आपका है दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कौन से बैंक का लाइसेंस यानी कि कौन से कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस आपका कैंसिल किया था, कौन से सहकारी बैंक का लाइसेंस कैंसिल किया था, जो कि महाराष्ट्र के नासिक सिटी में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों याद रखें, महाराष्ट्र की नासिक सिटी में यहां पे इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक का क्या किया गया था, लाइसेंस कैंसिल किया गया था, ये बात याद रखेंगे। अरे बात समझ में आ रही है, किसके द्वारा किया गया? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया गया। एक और बात याद रखें, कोऑपरेटिव बैंक्स के बारे में जानना है तो जो इकोनॉमिक्स का क्रैश कोर्स मैंने आपको करवाया है इसी चैनल पर, वो आप कंप्लीट क्लास देख सकते हैं। वहां पे आपको बैंकिंग वाले चैप्टर में कोऑपरेटिव बैंक पूरा कंप्लीट मिल जाएगा, ये बात ध्यान रखें, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में आप दोस्तों जानते ही हैं, 1 अप्रैल 1935 को आपकी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर दोस्तों इसका वर्तमान में आपको देखने को मिलेगा कहां पे? मुंबई में। गवर्नर आपको बताई हैं शक्तिकांत दास। जल्दी से बता दो दोस्तों 4 डेप्यूटी गवर्नर के नाम तेजी के साथ। 4 डेप्यूटी गवर्नर आपके कौन कौन हैं, जल्दी से सब लोग आंसर कर दीजिएगा और वीडियो को साथ साथ लाइक भी करते रहें और पढ़ते भी। बताइए जल्दी से, याद रखेंगे दोस्तों 4 गवर्नर आपके कौन कौन से हैं।
एक आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों एम के जैन। कौन है आपके? एक एम के जैन, एक है आपके Michel D Patra, M D Patra, एक है दोस्तों आपके, जल्दी से बता लीजिएगा, मैं वेट कर रहा हूं, आपको पता होना चाहिए, एम राजेश्वर राव। सबके नाम में एम आ रहा है, M K Jain, M D Patra, M Rajeshwar Rao. और चौथे हैं दोस्तों टी रविशंकर। कौन है? टी रविशंकर। तो ये आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के दोस्तों 4 डेप्यूटी गवर्नर आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, रिसेंटली इकोनॉमिक सर्वे जो आया आपका आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का, तो दोस्तों कौन से स्टेट ने टॉप किया है in the list of newly recognised startups and unicorns? दोस्तों स्टार्टअप्स और यूनिकॉर्न की लिस्ट में कौन सी कंपनी के द्वारा, मतलब कौन से स्टेट के द्वारा यहां पे टॉप किया गया है, ये बात बताएं। तो प्रस्तुत जो आर्थिक सर्वेक्षण था उसमें नए राज्य ने जो नए मान्यता प्राप्त स्टार्टअप्स हैं यूनिकॉर्न की सूची में नंबर 1 स्थान हासिल किया है, वो है दोस्तों आपका महाराष्ट्र। कौन सा स्टेट है दोस्तों? महाराष्ट्र, याद रखिएगा, ठीक है। अरे बोलो, बात समझ में आई नहीं समझ में आई? तो दोस्तों लगभग 11,308 स्टार्टअप्स इनके द्वारा यहां पे रिकॉग्नाइज किए गए as an startups and unicorns के रूप में, ये बात आप याद रखें, काफी इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र के राज्यपाल आपको पता ही हैं कौन है, भगत सिंह कोश्यारी साहब, और मुख्यमंत्री आप जानते ही हैं दोस्तों उद्धव ठाकरे आपको देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा। एक और चीज याद रखिए दोस्तों महाराष्ट्र के बारे में, नीति आयोग का एक आपका इनोवेशन इंडेक्स आया था, एक नवाचार आपका सूचकांक आया था 2020 दोस्तों, उसमें महाराष्ट्र की रैंक नंबर 2 आपको देखने को मिली, ठीक है। रैंक 2 पे आपका इनोवेशन इंडेक्स में आपका देखने को मिला था महाराष्ट्र, ये बात भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है, जो गवर्नमेंट है हमारी उसने अप्रूव किया है for the continuation of the scheme of assistance to the National Sport Federation. दोस्तों हमारे भारत में राष्ट्रीय खेल संघों को सहायता योजना को जारी रखने की मंजूरी देने के लिए 15वें वित्त आयोग चक्र 2021-22 से लेकर 2025-26 के लिए कितना परिव्यय यहां पे किया जा रहा है, जरा बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आपके भारत में नेशनल स्पोर्ट फेडरेशन को मजबूती देने के लिए 1575 करोड़ रुपए का फाइनेंशियल आउटले यहां पे दिया जा रहा है। कितने का? 1575 करोड़ रुपए का, ठीक है। और 15वें वित्त आयोग के चेयरमैन कौन है? तो आप सबको पता होगा दोस्तों, एन के सिंह की बात यहां पे मैं करने की कोशिश करूंगा। अरे वो तो बोलो, बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? कौन है आपके? मिस्टर एन के सिंह 15वें वित्त आयोग के आपके क्या हैं, आपके अध्यक्ष देखने को मिलेंगे।
दोस्तों इस फंड के माध्यम से जितने भी आपके भारत में नेशनल स्पोर्ट फेडरेशन है, जो भी राष्ट्रीय खेल संघ हैं दोस्तों, वो नेशनल कोचिंग कैंप चला सकेंगे, जिससे दोस्तों हमारे एथलीट्स को अंतरराष्ट्रीय स्तर की ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा सके, उनको अंतरराष्ट्रीय स्तर का प्रशिक्षण प्रोवाइड किया जा सके। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करूंगा कि इस क्लास के लिंक को आप शेयर नहीं कर रहे, गलत बात है भाई। दोस्तों इस क्लास के लिंक को शेयर भी करें और अपने मैक्सिमम दोस्तों के पास इसको ले जाने की कोशिश करेंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों से। अगला क्वेश्चन आप लोगों का आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन है दोस्तों, यहां पे बात की जा रही है अरावली बायोडायवर्सिटी पार्क की, ठीक है। दोस्तों अरावली बायोडायवर्सिटी पार्क को यहां पे डिक्लेयर किया गया है इंडिया का first other effective area based conservation measure site, ठीक है। क्या किया गया? Other effective area based conservation measure आपका साइट, यानी कि अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय ऑन वर्ल्ड वेटलैंड डे, विश्व वेटलैंड दिवस पर दोस्तों आपके याद रखेंगे। तो यहां पे आपसे पूछ रहा है 2 फरवरी 2022 को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है और इसको किया गया दोस्तों IUCN के द्वारा। IUCN का मतलब होता है International Union for Conservation of Nature, प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतरराष्ट्रीय संघ, राइट। तो आपको बताना है अरावली बायोडायवर्सिटी पार्क आपको कहां पे देखने को मिलेगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, याद रखें अरावली नेशनल पार्क और बायोडायवर्सिटी पार्क, जैव विविधता पार्क आपको गुरुग्राम हरियाणा में देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा। अरे बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई? दोस्तों ये टैग है एक तरीके का, OECM एक टैग है। ये वो टैग है दोस्तों जो उन एरियाज को मिलता है, उन क्षेत्रों को मिलता है जिनको प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा है और जहां पे दोस्तों रिच बायोडायवर्सिटी देखने को मिलती है। अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? जहां पे बहुत अच्छी बायोडायवर्सिटी है, जैव विविधता है, और उन एरिया को अगर प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा है तो ऐसे एरिया को OECM tag दिया गया कि other effective area based conservation measure यहां पे आपको लेने की जरूरत है, ये बात ध्यान रखेंगे। दोस्तों अगर मैं हरियाणा के और नेशनल पार्क की बात करता हूं तो एक इंपॉर्टेंट है आपका कालेसर और एक है आपका इंपॉर्टेंट है सुल्तानपुर, ठीक है। ये दोनों ही नेशनल पार्क आपके इंपॉर्टेंट है। कालेसर दोस्तों आपको यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा और सुल्तानपुर आपको गुरुग्राम में देखने को मिलेगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नाटो को लेके। Name the NATO chief who has been appointed as governor of Norway central bank. NATO प्रमुख का नाम बताइए जिन्हें नॉर्वे केंद्रीय बैंक का गवर्नर नियुक्त किया गया है।
दोस्तों नाटो बहुत चर्चा में चल रहा है, आप सबको पता ही है, सब स्टूडेंट्स को इस चीज की जानकारी है। तो यहाँ पे याद रखेंगे जो नॉर्वे के सेंट्रल बैंक का गवर्नर नियुक्त किया गया है उनका नाम है यहाँ पे अलेक्जेंडर स्क्लेनबर्ग। क्या नाम है दोस्तों? अलेक्जेंडर स्क्लेनबर्ग की यहाँ पे बात करेंगे। पहली बात, अब आपको पता होना चाहिए नाटो की फुल फॉर्म क्या है। दोस्तों नाटो की फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक, क्या बोला? North Atlantic Treaty Organisation. क्या बोला दोस्तों? North Atlantic Treaty Organisation. NATO में दोस्तों आपकी पूछ सकता है टोटल मेंबर कंट्रीज कितनी हैं, तो याद रखें नाटो में टोटल मेंबर्स कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगी 30 दोस्तों। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें। सबसे लेटेस्ट कंट्री जिसने नाटो की सदस्यता हासिल करी that is Macedonia. क्या नाम है दोस्तों? मैसिडोनिया। और ये अपने आप में 2019 का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, याद रखेंगे। नाटो का हेडक्वार्टर आपसे पूछ ले तो याद रखें नाटो का हेडक्वार्टर ब्रसेल्स में देखने को मिलेगा, और जो ब्रसेल्स है दोस्तों वो बेल्जियम की राजधानी है, ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? क्लियर? तो अगर आपसे पूछ ले कब इसको फाउंड किया गया तो याद रखिए दोस्तों 4 अप्रैल 1949 को आपका इसको क्या किया गया, फाउंड किया गया। और नाटो बहुत चर्चा में भी चल रहा है, आप सबको पता होगा। इस समय करंट अफेयर्स में यूक्रेन रशिया के वॉर में नाटो का कॉन्सेप्ट आपको हर समय देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहां पे बात करेंगे बेरोजगारी दर की। अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडिया में जनवरी 2022 में जो यहां पे शार्पली आपका गिरने की बात की जा रही है इंडियन इकोनॉमी, यानी कि पूरा मैं यहाँ पे नाम यहाँ पे पूरा नहीं लिखा हुआ, पूरा नाम यह है दोस्तों CMIE। दोस्तों CMIE की रिपोर्ट आई है, यानी कि centre for monitoring Indian economy, भारतीय अर्थव्यवस्था को मॉनिटर करने के लिए एक आपका सेंटर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट रेट जो गिरा है दोस्तों 6.57% आपको जनवरी में देखने को मिलेगा। ठीक है, 6.5% यहाँ पे गिरकर 6.5% हो गया है, ये बात याद रखें। और जो ये सेंटर है फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमी दोस्तों याद रखिएगा ये आपका मुंबई बेस्ड एक इंडिपेंडेंट नॉन गवर्नमेंट एंटिटी है। ठीक है, गैर सरकारी एंटिटी आपको देखने को मिलेगी जो भारत में इकोनॉमिक थिंक टैंक के रूप में और एक बिजनेस इंफॉर्मेशन कंपनी के रूप में क्या करती है, काम करती है। अरे बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई? आपको एक और चीज याद रखनी है दोस्तों, जो तेलंगाना है, जो आपका तेलंगाना राज्य है, इसका दोस्तों लोवेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, लोवेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपका देखने को मिलेगा किसका दोस्तों? तेलंगाना का, याद रखेंगे। और हरियाणा की अगर मैं बात करूंगा तो हरियाणा का आपका जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो सबसे हाईएस्ट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ओवरऑल 6.57 गिरा यहाँ पे।
और अगर हम बात करेंगे तेलंगाना का तो लोवेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट, हरियाणा का दोस्तों हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आप नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, defence research and development laboratory, रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों याद रखें, डीआरडीएल की अगर मैं बात करूंगा तो डीआरडीएल किसकी आपकी ऑर्गन है? डीआरडीओ की ही ऑर्गन है, ठीक है। जो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है आप लोगों का, जो रक्षा अनुसंधान विकास संस्थान है, उसी की ही आपकी defence research and development laboratory देखने को मिलेगी। और इसके डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं जीए श्रीनिवास मूर्ति। कौन? जीए श्रीनिवास मूर्ति एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट हैं दोस्तों, वरिष्ठ वैज्ञानिक के रूप में अपनी सेवाओं को दे रहे हैं, याद रखिएगा। और बाकी आपको एक चीज ध्यान रखनी है, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर तो आपका दिल्ली में आपको देखने को मिलता है, लेकिन डीआरडीएल का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो आपको देखने को मिलेगा कहां पे? हैदराबाद में, ठीक है। डीआरडीएल का हेडक्वार्टर कहां पे है? हैदराबाद में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यूजीसी के आपके चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। दोस्तों सबको पता ही होगा, अगर मैं यूजीसी की बात करता हूं तो सब लोगों को इस चीज की परख होगी। जो यूजीसी है दोस्तों ये एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, एक आपका वैधानिक संस्थान है, इसको एक्ट के थ्रू बनाया गया था, ठीक है। और यहाँ पे बनाने का श्रेय किसको जाता है? जो आपके भारत में उच्च शिक्षा का विभाग है, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन है, शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत, उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आपका एक यूजीसी एक्ट आया था 1956 में, याद रखिएगा, ठीक है। तो हायर एजुकेशन से संबंधित जो भी स्टैंडर्ड मेंटेन करने हो या जो भी कोऑर्डिनेशन करने हो, वो सारे के सारे आपके यूजीसी के द्वारा किए जाते हैं। और यूजीसी के यहाँ पे जो चेयरपर्सन बनाए गए हैं दोस्तों, वो बनाए गए हैं आपके एम जगदीश कुमार। कौन है? एम जगदीश कुमार। एम जगदीश कुमार कौन है? तो याद रखें दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी यानी कि जेएनयू, तो जेएनयू के दोस्तों ये वाइस चांसलर थे आपके, ठीक है। कौन थे? वीसी थे जेएनयू के। तो इनको दोस्तों यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का नया चेयरमैन बनाया गया है। आपसे पूछ ले यूजीसी का हेडक्वार्टर कहां पे है, तो याद रखिए दोस्तों न्यू दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर बात? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, मैनेजिंग डायरेक्टर किसको बनाया गया है इंडिगो का? इंडिगो का प्रबंध निदेशक किसको बनाया गया है? InterGlobe Aviation. याद रखिएगा दोस्तों, इंटरग्लोब एविएशन ने यहां पे आपके राहुल भाटिया जो कि इसके को फाउंडर हैं, इनको कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर प्रबंध निदेशक बना दिया है। अभी इमीडिएट इफेक्ट से बनाया गया था, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। जो कंपनी है ये आपकी जो उसकी parent of the country's largest IndiGo की ये कंपनी आपको देखने को मिलेगी, इंटरग्लोब एविएशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया ने दोस्तों एंटीगुआ के सर विवियन रिचर्ड्स स्टेडियम में रिकॉर्ड 5वां अंडर 19 विश्व कप खिताब जीतने के लिए किस देश की क्रिकेट टीम को 4 विकेट से हरा दिया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप सबको पता होगा sir Vivian Richards stadium Antigua में यहां पे कौन सी कंट्री को हरा के अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता गया? तो याद रखेंगे इंग्लैंड को दोस्तों हराया है। किसको? इंग्लैंड को आपके अंडर 19 टीम ने हराया है, 4 विकेट से दोस्तों इंडिया ने हराया, ये बात ध्यान रखेंगे, it's very very important. ठीक है, आपसे इसमें कुछ और क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। आपसे पूछ सकते हैं कि player of the match ICC under 19 world cup 2022 में किसको मिला? तो याद रखिए दोस्तों प्लेयर ऑफ the match से नवाजा गया भारत के राज अंगद बावा को। राज अंगद बावा को दोस्तों ICC player of the match से नवाजा गया, ये बात ध्यान रखेंगे। और इससे साथ साथ आपसे अगर पूछे कि आपसे पूछना चाहे कि अगर एक और इंपॉर्टेंट नाम याद रखिएगा, कोई बताएगा दूसरे पोस्ट कौन सी इंपॉर्टेंट की मैं बात कर रहा हूं, जरा बताइए। प्लेयर ऑफ the series, ठीक है, एक तो मैंने आपको बता दिया प्लेयर ऑफ the match, एक है दोस्तों पूरी प्लेयर ऑफ the series में किसका नाम सामने आएगा, कोई बताएगा दोस्तों, नाम बताएं। प्लेयर ऑफ the series में किसका नाम सामने आएगा? तो याद रखेंगे दोस्तों डिवॉल्ट ब्रेविस का नाम सामने आएगा। डिवॉल्ट ब्रेविस कहां के हैं दोस्तों? साउथ अफ्रीका के हैं, ये बात याद रखें। अगला क्वेश्चन आप लोगों का, which of the following sport has not been included in 2028 Olympics at Los Angeles by the International Olympic Committee? काफी अच्छा क्वेश्चन है। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा लॉस एंजल्स में 2028 ओलंपिक में शामिल नहीं किया जाएगा। तो याद रखिए दोस्तों पेंटाथलॉन को यहां पे शामिल नहीं किया जाएगा। देखो पेंटाथलॉन का मतलब है, पेंटा का मतलब दोस्तों 5, तो ये 5 अलग अलग कार्यक्रम इसमें शामिल होते हैं। ठीक है, इसमें अगर आप देखेंगे तो ये पांचों इवेंट आपको देखने को मिलेंगे। इसमें फ्री स्टाइल तैराकी भी है, घुड़सवार शो कूद भी आपको देखने को मिलेगी, समझ रहे हैं, पिस्टल शूटिंग भी आपको देखने को मिल रही है, क्रॉस कंट्री रनिंग भी आपको देखने को मिल रही है। तो इन सबको मिला के मॉडर्न पेंटाथलॉन आपका यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो पेंटाथलॉन की बात अगर मैं आपसे करूंगा दोस्तों, तो इसको शामिल नहीं किया गया है आप लोगों का 2028 ओलंपिक्स गेम्स में। लेकिन उल्टी चीज समझें, अगर आपके पेपर में आ गया किसको इंक्लूड किया गया है, तो आप तीनों के ही नाम यहाँ पे रख सकते हैं, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, सर्फिंग और स्केटबोर्डिंग। ठीक है, इनको यहाँ पे आपका शामिल किया गया है, ये बात ध्यान रखिए। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी को दोस्तों कब फाउंड किया गया? तो 1894 में फाउंड किया गया।
आपसे पूछेंगे इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, तो याद रखें दोस्तों लोसान स्विट्जरलैंड में आपको देखने को मिलेगा। लोसान स्विट्जरलैंड में आपको देखने को मिलेगा। और इसके प्रेसिडेंट का नाम याद रखिएगा थॉमस बाक। थॉमस बाक दोस्तों आपके इसके क्या हैं, प्रेसिडेंट हैं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के। मैं उम्मीद करूंगा क्लास के लिंक को अपने साथियों के पास मैक्सिमम शेयर करें दोस्तों, और वीडियो को लाइक भी करते रहें साथ साथ अगर वीडियो पसंद आ रही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि एक किताब है दोस्तों गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है जरा बताएं दोस्तों। एक शॉर्ट बायोग्राफी लिखी गई है किसके, नीरज चोपड़ा के चरित्र के ऊपर, और इसको लिखा है नवदीप सिंह गिल के द्वारा। किसने? नवदीप सिंह गिल ने दोस्तों इसको लिखा है। सबको पता है जेवलिन थ्रो में भारत के लिए टोक्यो ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल लेके आने वाले आपके नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका एक ग्राफिकल नॉवल है जिसका नाम है अथर्व the origin. दोस्तों इसमें which features MS Dhoni, जो MS Dhoni को यहाँ पे फीचर करता है। दोस्तों बताएं इसको किसके द्वारा लिखा गया है। एक ग्राफिक उपन्यास अथर्व the origin जिसमें MS Dhoni हैं, उनको किसके द्वारा लिखा गया है? तो याद रखेंगे काफी इंपॉर्टेंट नोवेल है दोस्तों, इसको लिखा गया है आपका रमेश थमिलमणि के द्वारा। और याद रखें ये ग्राफिकल नोवेल आपको देखने को मिलेगा अथर्व, राइट। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय day of zero tolerance for female genital mutilation is observed every year on. सब लोग आंसर करें। हर साल यहां पे महिला जननांग विकृति के लिए जीरो टॉलरेंस दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों याद रखें हर साल international day of zero tolerance for female genital mutilation मनाया जाता है 6 फरवरी को, ठीक है। कब मनाया जाता है? 6 फरवरी को मनाया जाता है। बाकी आप नेट पे देख सकते हैं, मैंने क्लास में पहले बताया भी था कि महिलाओं में जननांग की विकृति हो जाती है कई बार, जैसे हमारा खतना होता है कई बार वैसे ही महिलाओं का खतना भी कर दिया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्रिस्टोस सरतजिताकिस। क्रिस्टोस सरतजिताकिस का निधन हो गया है, तो कौन से देश के ये भूतपूर्व राष्ट्रपति थे ये आपको बताना है। दोस्तों याद रखेंगे, आप सबको पता होना चाहिए यहाँ पे क्रिस्टोस सरतजिताकिस का जो निधन हुआ है ये आपके ग्रीस के क्या थे दोस्तों, भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। याद रखेंगे ग्रीस की राजधानी एथेंस है, ग्रीस की करेंसी क्या होती है, यूरो, ये बात याद रखिएगा। अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? और यहाँ के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो कैटरीना कैफ का नाम याद रखिए। कैटरीना कैफ नहीं भैया, कैटरीना नाम याद रखेंगे, बस कैटरीना नाम याद रखो, आगे का मुझे भी नहीं पता, सीरियसली बता रहा हूँ, ठीक है। काफी बड़ा, बड़ा नाम है, मुझे याद भी नहीं, कैटरीना से मैंने याद कर रखा है। तो कैटरीना आपके यहाँ के ग्रीस के राष्ट्रपति आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत की कोकिला पार्श्व गायिका भारत रत्न लता मंगेशकर का हाल ही में निधन हो गया। लता मंगेशकर को किस वर्ष देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न मिला था? बताइए दोस्तों, किस देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार हमारे देश का दोस्तों भारत रत्न इनको कब मिला? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें दोस्तों। लता मंगेशकर जी को भारत रत्न की प्राप्ति 2001 में हुई थी। आप सबको पता होगा इनका निधन हो गया है, इनका यहाँ पे शरीर शांत हो गया है। आपकी नाइटेंगल जी का, इनका नाम सब जानते हैं, लता मंगेशकर जी दोस्तों, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, 2001 में इनको क्या मिला है? भारत रत्न से पुरस्कार मिला है। Why I am talking about Bharat Ratna only? देखो इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले, इनको अवार्ड्स की कमी नहीं है दोस्तों, हजारों अवार्ड्स मिले होंगे, मैं पहले बता दूं। लेकिन हमारे देश का सबसे हाईएस्ट सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ही भारत रत्न होता है। इसलिए दोस्तों हमें यह पता होना चाहिए कि वर्ष 2001 में इनको नवाजा गया किससे? आपके पर्टिकुलर भारत रत्न पुरस्कार से। ये बात याद रखिएगा। क्लियर बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। कॉपी पेन साथ लिखे बैठे दोस्तों, क्या है? कॉपी पेन साथ लेके बैठे सारे स्टूडेंट्स। काफी इंपॉर्टेंट आपकी क्लास आपके सामने आपके सम्मुख आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, which company has started India's first project of mixing hydrogen into the natural gas system at Indore, Madhya Pradesh? दोस्तों किस कंपनी ने इंदौर मध्य प्रदेश में प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की पहली परियोजना की शुरुआत करी? यानी कि प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की शुरुआत यहां पे करी है दोस्तों गेल इंडिया लिमिटेड के द्वारा। किसके द्वारा? गेल इंडिया लिमिटेड के द्वारा। और आप सबको पता होगा दोस्तों क्या गेल, गेल होता है gas authorities of India limited, ठीक है। Gas authority of India limited की बात करेंगे दोस्तों तो आपकी गेल कंपनी है। तो इसने पहला प्रोजेक्ट यहाँ पे हाइड्रोजन को मिक्स करने की बात की है नेचुरल गैस सिस्टम में, ये बात याद रखिएगा। आपसे पूछ ले दोस्तों गेल का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो आपकी न्यू दिल्ली में गेल का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। और इसके जो सीएमडी हैं दोस्तों वो कौन है? आपके मनोज जैन की बात यहाँ पे करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्लैप, क्लैप जगन्ना स्वच्छ संकल्प कार्यक्रम किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया? बताइए दोस्तों किस राज्य ने इस कार्यक्रम की पेशकश की? तो याद रखेंगे दोस्तों आंध्र प्रदेश के द्वारा क्लैप जगन्ना स्वच्छ संकल्प कार्यक्रम की शुरुआत की गई, ठीक है। इसका परम उद्देश्य है जो रूरल एरियाज हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र हैं दोस्तों, इनको मतलब इनमें इनको साफ किया जाए, इनको क्लीन किया जाए, वहां पे जो सैनिटेशन कंडीशंस हैं उनको और अच्छा बेहतरीन बनाया जा सके, जो वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम्स हैं उसमें पब्लिक पार्टिसिपेट करे। तो ये सब चीजें आपको क्लैप जगन्नाथ स्वच्छ संकल्प कार्यक्रम में देखने को मिलेंगी। आंध्र प्रदेश इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आंध्र प्रदेश की राजधानी भी आप सबको पता होगी दोस्तों, आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां होती हैं, ठीक है। जैसे आपके तीन अंग होते हैं गवर्नमेंट के, एक एग्जीक्यूटिव दोस्तों, एक लेजिस्लेटिव और एक आपका जुडिशियल, ठीक है। इसी तरीके से आंध्र प्रदेश की भी तीन कैपिटल हैं। अगर हम कार्यकारी वाली कैपिटल की बात करेंगे तो दोस्तों आपको पता होगा विशाखापट्टनम आपकी कार्यकारी कैपिटल है। अगर हम लेजिस्लेटिव की बात करेंगे तो लेजिस्लेटिव कौन सी है सबको पता ही है दोस्तों, अमरावती की बात करेंगे, राइट। अमरावती, अमरावती आपकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है। अगर हम जुडिशियल की बात करेंगे तो कुर्नूल जो है दोस्तों ये आपकी जुडिशियल कैपिटल है, किसकी? आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश की तीन राजधानी आपको देखने को मिलेंगी, याद रखें। इसके साथ साथ दोस्तों गवर्नर की बात करेंगे तो गवर्नर दोस्तों आपके हैं विश्वभूषण हरिचंदन। कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। और मुख्यमंत्री आपको पता ही हैं YS Jaganmohan Reddy, ये बात याद रखिएगा। अरे बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई, ठीक है। क्लैप की फुल फॉर्म भी जान लो दोस्तों, इसकी फुल फॉर्म है क्लीन आंध्र प्रदेश, ठीक है। Clean Andhra Pradesh is the full form of CLAP. Next question है दोस्तों, किस देश, किस राज्य की झांकी को सिलेक्ट किया गया as a best tableau among states and union territory at the Republic Day parade 2022? गणतंत्र दिवस परेड 2020 में जो झांकी आप देखते हैं दोस्तों, उसमें किस प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया? तो दोस्तों इस बार भी आपके उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया, याद रखिएगा। इस बार जो उत्तर प्रदेश की झांकी थी दोस्तों, उसकी थीम आपसे पेपर में हो सकता है पूछ ले, तो याद रखें दोस्तों one district one product ODOP पे बेस्ड आपकी एक थीम थी। दूसरी इंपॉर्टेंट थीम थी दोस्तों काशी विश्वनाथ धाम में, ठीक है। और काशी विश्वनाथ जी ने भाजपा गवर्नमेंट की सुन ली और उनको बहुत भारी बहुमत से जिता भी दिया। तो one district one product Kashi Vishwanath Dham theme पर बेस्ड आप लोगों का दोस्तों झांकी आपके उत्तर प्रदेश की देखी गई, ये बात ध्यान रखिएगा। अरे बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई, क्लियर है बात? अगर आपसे पूछे दोस्तों कौन से मंत्रालय की झांकी, कौन से मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट की झांकी सबसे बेहतरीन रही, तो याद रखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी कि शिक्षा मंत्रालय और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन यानी कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय। दो याद रखेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन शिक्षा मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन नागरिक उड्डयन मंत्रालय। दोस्तों इन दो पर्टिकुलर मंत्रालय की जो आपकी झांकियां थी वो सबसे बेस्ट झांकी के रूप में आपको देखने को मिली, ये बात याद रखिएगा। <clears throat> अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही, क्लियर है बात? दूसरा स्थान दोस्तों किसको गया जरा बताएंगे? दूसरा स्थान झांकियों में गया है आपके कर्नाटक को, ठीक है, कर्नाटक को दूसरा स्थान गया। तीसरा स्थान जो गया वो गया दोस्तों मेघालय को, ये बात याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है। मेघालय ने इस बार अपना जो 50वां स्टेटहुड जो उनके हो चुके हैं, उनके एस्टेब्लिशमेंट को उनके राज्य के, तो उसको मनाया। तो ये भी आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछ सकता है कि मेघालय का जो आपका फाउंड किया गया या स्टेट कब आपका फॉर्म हुआ, <clears throat> तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, ये बात याद रखिएगा। क्लियर है बात भैया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दोस्तों 216 फीट लंबी स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का उद्घाटन किया है। समानता के लिए जो मूर्ति है दोस्तों, इसका उद्घाटन मोदी जी साहब के द्वारा कहां किया गया? काफी इंपॉर्टेंट मूर्ति है, आप सबको पता होगा, पेपर के लिए भी लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। याद रखें दोस्तों हैदराबाद, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसका फिट पता होना चाहिए, 216 फीट। बेस्ड क्या है दोस्तों? Statue of equality. बस इतनी बात ध्यान रखेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला क्वेश्चन यहां पे पूछा जा सकता है इसी में कि किसको याद करने के लिए, ठीक है, क्या बोला दोस्तों, किसको याद करने के लिए, क्या बोला दोस्तों, किसको याद करके, ये कौन है जो आपके सामने बैठे हुए हैं, बताइए कौन है दोस्तों, कोई तो बताएं दोस्तों। ये हैं श्री रामानुजाचार्य साहब। कौन है? श्री रामानुजाचार्य साहब, जिन्होंने दोस्तों समानता को जन्म जन्म तक इन्होंने प्रवाहित किया, समानता को प्रमोट किया, हर जीवन की हर दशाओं में, चाहे वो फेथ हो चाहे वो कास्ट हो, हर जगह इनको दोस्तों यहाँ पे तो रामानुजम आश्रम में दोस्तों ये आपको पेशकश देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत के इतिहास में जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर आपको देखने को मिली, तो कोई बताएगा दोस्तों जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर कौन थी? तो याद रखें ये है आपकी शांति श्री पंडित जी। कौन है दोस्तों? शांति श्री पंडित जी। दोस्तों ये क्यों बनी? क्योंकि आपको पता है कि जेएनयू के जो भूतपूर्व वाइस चांसलर थे उनको यूजीसी का चेयरमैन बना दिया गया, इसलिए उनको यहाँ पे जेएनयू का वाइस चांसलर बना दिया गया, क्योंकि जेएनयू के वाइस चांसलर का पद क्या था? खाली था। दोस्तों ये कौन थी? तो आपने एक यूनिवर्सिटी सुनी होगी पुणे में, सावित्रीबाई फूले यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो सावित्रीबाई फूले यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर रही, तो इसलिए उनको यहाँ पे जेएनयू का वाइस चांसलर बना दिया गया, जहां से अच्छे खासे आईएएस ऑफिसर निकलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जो आपका ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड है, इसके गैर कार्यकारी और स्वतंत्र निदेशक के पद से इस्तीफा देने वाले व्यक्ति कौन है? तो आपको बताइए दोस्तों, भूतपूर्व रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर व deputy governor Urjit R Patel साहब ने ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में इस्तीफा दे दिया है, ये बात ध्यान रखें। आप सबको पता होगा दोस्तों, एक और एडिशनल इंफॉर्मेशन दे देता हूं, ये इस्तीफा क्यों दिया गया। इसके पीछे का कारण था दोस्तों, पटेल साहब जो हैं ये एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के, जो कि बीजिंग में जिसका हेडक्वार्टर है, इसके दोस्तों इन्वेस्टमेंट ऑपरेशन के वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। क्या बनाए गए हैं? इसके वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। इसलिए दोस्तों इन्होंने क्या किया, इस्तीफा देने की बात करी यहां पे उर्जित आर पटेल साहब के द्वारा। दोस्तों भारत में 24वें नंबर के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रहे हैं, आप सब लोग जानते ही हैं, रघुराम राजन।
के बाद यहाँ पे इन्होंने सक्सीड किया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी दोस्तों उर्जित आर पटेल साहब काफी इंपॉर्टेंट है। अरे बोलो बात समझ में नहीं समझ में आई। और दोस्तों डेप्यूटी गवर्नर तो थे ही, इनफैक्ट जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी उसके मतलब मॉनेटरी पॉलिसी जो मौद्रिक नीति के इंचार्ज थे आपके उर्जित आर पटेल। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों का, which bank has awarded with the Digital Transformation Award DX 2021 awards, यानी कि डिजिटल परिवर्तन में सर्वोत्तम अभ्यास के लिए CII यानी कि कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा किस बैंक को डिजिटल परिवर्तन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये बैंक है आपका कर्नाटक बैंक। कर्नाटक बैंक के द्वारा इसको सम्मानित किया गया। आपको पता होना चाहिए जो भारत में कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है, जो भारतीय उद्योग परिसंघ है दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा और इसके प्रेसिडेंट भी आपको पता होने चाहिए mister V Narendran. Mister V Narendran साहब दोस्तों आपके CII के प्रेसिडेंट हैं, ये बात ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सौरव गांगुली ने दुनिया के तीसरे सबसे बड़े स्टेडियम की आधारशिला रखी है जो कहां पे बनाया जाएगा? दोस्तों आपके BCCI के प्रेसिडेंट आप सबको पता ही है, BCCI का मतलब क्या होता है? Board of control for cricket in India. Board of control, एक भारत में क्रिकेट को यहाँ पे बोर्ड है क्रिकेट को एक्टिविटीज को कंट्रोल करने के लिए, तो यहाँ पे BCCI के प्रेसिडेंट हैं सौरव गांगुली। इनके द्वारा जयपुर राजस्थान में दोस्तों भारत विश्व का तीसरा सबसे लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम मनाए जाने की बात की जा रही है। दोस्तों यहाँ पे दर्शक दीर्घा में लगभग 75,000 स्पेक्टेटर्स, यानी कि दर्शक दीर्घा में 75,000 यहाँ पे कैपेसिटी आपको देखने को मिलेगी। आपको ये भी पता होगा विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? हमारे मोटेरा में है दोस्तों, जिसका नाम आपके नरेंद्र मोदी जी के नाम पर अभी पड़ा हुआ है, ये भी आप जानते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। दोस्तों याद रखें BCCI के प्रेसिडेंट सौरव गांगुली सबको पता है। दोस्तों BCCI के वाइस प्रेसिडेंट, तो उनका नाम भी आपको पता होगा, राजीव शुक्ला साहब, मोटे मोटे से हैं, आपको अमूमन राहुल गांधी के साथ बैठा हुआ देखा होगा। दोस्तों सेक्रेटरी कौन है? आपके छोटा अमित शाह, जय शाह साहब आपके सेक्रेटरी हैं। अगर आपसे कोई पूछे दोस्तों मेंस कोच कौन है, तो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको पता होगा BCCI के जो मेंस कोच हैं वो हैं आपके राहुल द्रविड़। और अगर आपसे कोई वुमेन कोच पूछे तो वुमेन कोच कौन है? रमेश पोवार। महिला के लिए कोच कौन? रमेश पवार। और पुरुषों के लिए कोच कौन? आपके राहुल द्रविड़। अगला क्वेश्चन, पहला स्टेशन दोस्तों भारत की आगामी बुलेट ट्रेन परियोजना के लिए तैयार होने वाला पहला स्टेशन बनने जा रहा है। दोस्तों भारत में बुलेट ट्रेन की परियोजना के लिए तैयार होने वाला सबसे पहला स्टेशन आपका सूरत। जो भी मेरे स्टूडेंट्स पेड क्लास लेते हैं मेरे से, जो भी हमारे byjus exam prep पर इकोनॉमिक्स में दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर टॉपिक आपका होता है, तो please focus on these questions very well कि भारत का पहला जो बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट है उसमें पहला स्टेशन कौन सा है। आप लोगों के लिए ऐसे क्वेश्चंस पेपर में पूछे जाने के चांसेस हैं क्योंकि इकोनॉमिक्स का ही इंफ्रास्ट्रक्चर का आपका टॉपिक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अरे बोलो, बात समझ में आई नहीं समझ में आई? तो दोस्तों आप सबको पता होगा अहमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन जो रूट है उसमें ये भारत का सबसे पहला, मतलब बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट का पहला आपका ये बनने जा रहा है सूरत क्या आपका स्टेशन, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा दोस्तों 50वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेशन किया गया अंतरराष्ट्रीय क्रॉप्स रिसर्च इंस्टीट्यूट का for the semi arid tropics located. मतलब दोस्तों सिंपल सी बात है दोस्तों, आपका यहाँ पे एक अंतरराष्ट्रीय अर्ध शुष्क उष्णकटिबंधीय के लिए अंतरराष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान देखने को मिलेगा। अंतरराष्ट्रीय क्रॉप रिसर्च इंस्टीट्यूशन है, किस चीज के लिए? अर्ध शुष्क उष्णकटिबंधीय के लिए। तो आपको बताना है, तो प्रधानमंत्री मोदी साहब ने इसको कहां लोकेटेड किया है, कहां इसका उद्घाटन किया? दोस्तों याद रखें इसका उद्घाटन किया गया है आपका हैदराबाद में। कहां पे? हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी आईआईटी के साथ 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन ने साइन किया है, जिससे दोस्तों ये सुजुकी इनोवेशन सेंटर अपने कैंपस में खोले जाने की बात कर रहे हैं। दोस्तों याद रखें आईआईटी हैदराबाद में, Indian Institute of Technology Hyderabad में यहाँ पे 3 साल के कॉन्ट्रैक्ट के साथ Suzuki motor corporation Suzuki innovation centre खोलने जा रही है। इसका फायदा क्या होगा दोस्तों, जरा बताएं। कोई बेटा स्टूडेंट्स आप लाइक नहीं कर रहे वीडियो को, वीडियो को साथ साथ लाइक भी करते रहें दोस्तों हर स्टूडेंट्स, और चीजों को अच्छे तरीके से समझते रहें, ठीक है दोस्तों। याद रखें इंडिया और जापान, सुजुकी मोटर कहाँ की है? जापान की है, ठीक है। तो इंडिया और जापान के बीच में एक आपको इनोवेशन यहाँ पे देखने को मिलेगा, एक आपस में नवाचार को क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, और एक दूसरे को यहाँ पे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं सो that ये अपनी नॉलेज को यहाँ पे गेन कर सकें। दोस्तों highest number of attacks on journalist in 2021, Bharat में दोस्तों सबसे ज्यादा <clears throat> 2021 में पत्रकार पर होने वाले राज्य व केंद्र शासित प्रदेश में नंबर 1 पर राज्य कौन सा रहा है वह केंद्र शासित प्रदेश। और ये जो आपकी रिपोर्ट निकाली गई है इंडियन प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट, इसको रिलीज किया है rights and risk analysis group ने। दोस्तों rights and risk analysis group के द्वारा भारतीय प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में सबसे ज्यादा अटैक आपको देखने को मिलेंगे जम्मू कश्मीर में, ठीक है। जम्मू कश्मीर में दोस्तों पत्रकारों पर बहुत अटैक हुए हैं, जर्नलिस्ट पर, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे कौन से देश के द्वारा कौन सी देश के द्वारा दोस्तों डिजिटल स्किल्स रेडीनेस को यहाँ पे लीड किया जा रहा है? और दोस्तों हाईएस्ट रेडीनेस इंडेक्स की अगर हम बात करें 19 कंट्रीज के बीच में 2022 के ग्लोबल डिजिटल स्किल इंडेक्स जिसको सेल्सफोर्स के द्वारा पब्लिश किया गया है, सेल्सफोर्स द्वारा प्रकाशित 2022 ग्लोबल डिजिटल स्किल्स इंडेक्स में 19 देशों में से किस देश ने डिजिटल कौशल तत्परता का नेतृत्व किया और उच्चतम तत्परता सूचकांक यहाँ पे अर्जित किया है? दोस्तों ये है आपका प्यारा भारत। कौन है दोस्तों? भारत है, ये बात याद रखिएगा। क्लियर है? कौन है दोस्तों आपका? भारत, याद रखें। अगला क्वेश्चन दोस्तों कांचोट, ठीक है, यहाँ पे कांचोट की बात करेंगे, ठीक है। फेस्टिवल दोस्तों भारत के किस राज्य व केंद्र शासित प्रदेश में आपका सेलिब्रेट किया जाता है? मैं उम्मीद करूंगा दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी करते रहें और अपने साथियों के पास शेयर भी करते रहें। कॉपी पेन आपके पास हो, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, अच्छे तरीके से पढ़ते रहें, समझते रहें हर चीज को, तभी आपको चीजें समझ आएंगी। एक बार गो थ्रू जरूर करिएगा चीजों को। दोस्तों याद रखें कांचोत उत्सव आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। ये कहाँ पे देखने को मिलेगा? जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा। ये काफी पुराना आपका ये त्योहार आपको देखने को मिलेगा जो कि नाग फॉलोवर्स के द्वारा फॉलो किया जाता है। किसके द्वारा? नाग फॉलोवर्स के द्वारा फॉलो किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है intensified mission Indradhanush 4.0? Important question है दोस्तों, किस मंत्रालय ने गहन मिशन इंद्रधनुष 4.0 लॉन्च किया है? दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का सवाल होता नहीं है। अब बचे आपके तीन, तो याद रखें जो आपके स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, आपको पता भी होगा आपके मंत्री कौन है इसके, मनसुख मंडाविया साहब। तो मनसुख मंडाविया साहब जी के द्वारा इसको वर्चुअली लॉन्च किया गया। किसको? इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 4.0 को। अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ रहा? समझ में आ रहा है जी? बताइए दोस्तों। इस मिशन को 416 डिस्ट्रिक्ट्स में देखा जाएगा, 416 जिलों में, जिसमें आपके 33 राज्य व केंद्र शासित प्रदेश आपको देखने को मिलेंगे। ये बात याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। सोनाटा सॉफ्टवेयर ने दोस्तों कौन सी कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके क्लाउड फॉर रिटेल लॉन्च किया है? डायरेक्ट इस क्वेश्चन का आंसर याद रखें। सोनाटा सॉफ्टवेयर ने दोस्तों यहाँ पे पार्टनरशिप की है माइक्रोसॉफ्ट के साथ, ठीक है। और क्या लॉन्च किया है? क्लाउड फॉर रिटेल लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है? क्लाउड फॉर रिटेल लॉन्च किया है। बाकी आप सब लोग माइक्रोसॉफ्ट के बारे में जानते ही हैं दोस्तों, कोई बताने की जरूरत ही नहीं, सबको जानकारी होगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे अमेजॉन इंडिया की बात करेंगे। अमेजॉन इंडिया ने दोस्तों यहाँ पे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। किस राज्य सरकार के साथ साइन किया है? जिसमें दोस्तों ये वुमेन एंटरप्रेन्योर को यहाँ पे सपोर्ट करेंगे उनकी ग्रोथ में, उनकी वृद्धि में।
और यहाँ पे लॉन्च करेंगे Sanjeevani KSRLPS in its platform and extended benefits of the Saheli programme. दोस्तों कोई बताएगा सबसे पहले क्या है न्यूज़, कुछ समझ में आ रही है? दोस्तों याद रखें जो भी आपकी वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं, क्या हैं, जो भी आपकी महिला उद्यमी हैं, उनके लिए दोस्तों यहाँ पे अमेजन इंडिया ने वेस्ट बंगाल सरकार के साथ क्या किया है, टाई अप किया है। क्या किया है? टाई अप किया है। ये बात ध्यान रखिएगा। क्या किया है? टाई अप किया है। किसके साथ? वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के साथ टाई अप किया है। अरे बोलो सही है जी, बताइए क्वेश्चन जल्दी से, सही है जल्दी से बताओ। वेस्ट बंगाल के साथ टाई अप किया है, झारखंड के साथ किया है, बताना जरा आंसर भाई एक बार क्या होगा इस क्वेश्चन का, हमें भी पता लग जाए कि कितने एक्टिव लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जी देखो सब स्टूडेंट आंसर किया करो जब किया करो, तो ऐसा नहीं हो कि एक ही करें। जी बताइए। बिल्कुल सही दोस्तों, याद रखें कर्नाटक के साथ किया है, कर्नाटक के साथ, ठीक है। अमेजन इंडिया ने यहाँ पे जो MOU sign किया है वुमेन एंटरप्रेन्योर को ग्रोथ करने के लिए, वो किसके साथ किया है? कर्नाटक के साथ किया है, ना कि वेस्ट बंगाल के साथ, ठीक है। बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? और स्पेशली यहाँ पे फोकस किया जा रहा है रूरल वुमेन्स को, जो आपकी महिला, जो ग्रामीण महिला हैं उनको एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए इस पर्टिकुलर स्कीम में। अब ये होता क्या है KSRLPS, इसको जरा समझने की कोशिश करें। देखो कैसे है दोस्तों कर्नाटक, अभी आपको समझ में आ जाएगा कैसे क्या है कर्नाटक, राइट। एस का मतलब क्या होता है? एस का मतलब है स्टेट। Are का मतलब क्या है दोस्तों? रूरल, ठीक है। एल का मतलब आप समझ गए होंगे लाइवलीहुड, जीवन यापिका, ठीक है। पी का मतलब क्या है दोस्तों? प्रमोशन। और एस का मतलब क्या है? सोसाइटी, ठीक है। तो Karnataka state rural livelihood promotion society, ये आपका संजीवनी प्रोग्राम है आपका दोस्तों। सहेली प्रोग्राम के माध्यम से इस तरीके से वुमेन एंटरप्रेन्योर को क्या किया जाएगा, यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा, ठीक है। सहेली प्रोग्राम बेसिकली क्या करता है, ये ऑफर करता है आपका <clears throat> training और स्किल डेवलपमेंट यहाँ पे प्रोवाइड करता है जो महिला कर्मी है उनको, जो महिला उद्यमी है, ठीक है। तो संजीवनी KSRLPS यहाँ पे लॉन्च किया गया और जो सहेली प्रोग्राम के एक्सटेंडेड बेनिफिट्स हैं उनको यहाँ पे दिखाया गया। दोस्तों किस कंट्री की रेलवे ने साइन किया है एग्रीमेंट HEIL के साथ, Hindustan Engineering and Industries Limited के साथ, टू प्रोक्योर 420 ब्रॉड गेज वैगन्स। दोस्तों 420 ब्रॉड गेज वैगनों की खरीद के लिए हिंदुस्तान इंजीनियरिंग एंड इंडस्ट्रीज के साथ किस देश ने समझौते ज्ञापन पर साइन किए हैं? That is your Bangladesh. कौन है दोस्तों? आपका बांग्लादेश आपको देखने को मिलेगा। बांग्लादेश रेलवे ने इसको यहाँ पे किया है। बांग्लादेश की राजधानी आपको पता ही है दोस्तों ढाका।
बांग्लादेश की करेंसी क्या होती है? टका या टाका, जो भी आप बोलना चाहें बोल सकते हैं। प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों आपके? अब्दुल हमीद। कौन है? अब्दुल हमीद यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और प्राइम मिनिस्टर तो आपको पता ही है, शेख हसीना जी। कौन है? शेख हसीना जी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एनसीईआरटी। एनसीईआरटी के नए डायरेक्टर कौन है? सबको पता होगा दोस्तों एनसीईआरटी की full form National Council of Educational Research and Training, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नाम याद रखेंगे दोस्तों, दिनेश प्रसाद सकलानी साहब। एनसीईआरटी के जो नए डायरेक्टर बनाए गए हैं वो दिनेश प्रसाद सकलानी बनाए गए हैं। 1961 में एनसीईआरटी को फाउंड किया गया था और हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा दोस्तों न्यू दिल्ली में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। बात समझ में आ रही है? अरे बोलो। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? बाटा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों बाटा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है दिशा पटानी को। किसको? दिशा पटानी को। और बाटा इंडिया का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ देखने को मिलता है? आपको गुरुग्राम में देखने को मिलता है। आपसे पूछ ले बाटा इंडिया की सीईओ कौन है, तो बाटा इंडिया की जो सीईओ है इनका नाम है दोस्तों गुंजन शाह। गुंजन शाह आपकी बाटा इंडिया की सीईओ है। इसके बाद दोस्तों उत्तराखंड, अभी आपको विधानसभा चुनाव अभी देखने को मिले हाल फिलहाल में, तो उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? दोस्तों याद रखें ये किया गया था आपके अक्षय कुमार को। अक्षय कुमार जो कि कनाडियन एक्टर हैं, आपको पता होगा। कनाडियन एक्टर मैं क्यों बोल रहा हूं आपको पता ही होगा कि कनाडा की नागरिकता उन्होंने ले रखी है दोस्तों। तो याद रखें यहाँ पे उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अक्षय कुमार का नाम सामने आएगा। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले इंडियन क्रिकेटर ऋषभ पंत जो कि रुड़की से आते हैं, उनको भी उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था। ये बात आप जानते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे post of chairman and managing director of Power System Corporation Limited, Power System Operation Corporation Limited. दोस्तों जो पॉसोको है, पॉसोको मतलब Power System Operation Corporation Limited, ठीक है। पावर सिस्टम के ऑपरेशन के लिए जो कॉर्पोरेशन है, अगर मैं उसकी बात करता हूं तो उसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर किसको बनाया गया है और किसको यहां पे एडिशनल चार्ज दिया गया है? दोस्तों ये हैं आपके SR Narasimhan. SR Narasimhan को दोस्तों एडिशनल चार्ज दिया गया है इस पोस्ट का, याद रखेंगे। और पोस्को का हेडक्वार्टर, इस Power System Operation Corporation Limited का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों न्यू दिल्ली में। कहां पे? न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सी आईआईटी ने स्टैब्लिश किया है interdisciplinary water management and policy centre called Aquamap? तो दोस्तों यहां पे याद रखिएगा, वाटर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आईआईटी ने यहां पे एक्वामैप एक लॉन्च किया, ठीक है।
और ये क्या है दोस्तों? ये एक disciplinary water management and policy centre है। इसमें आप जल प्रबंधन और नीति केंद्र यहाँ पे रखा गया है। तो इसको लाने का श्रेय जाता है दोस्तों आईआईटी मद्रास के द्वारा, ठीक है। तो बेसिकली आईआईटी मद्रास के जो एलुमनाई हैं, जो इसके पूर्व छात्र हैं, वो यहाँ पे स्मार्ट सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे जो भी चैलेंजेस वाटर स्कार्सिटी से रिलेटेड आपको देखने को मिलते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन से देश की टीम ने AFC women's Asian cup India 2020 final title जीता है DY Patil stadium Navi Mumbai में? सबसे पहले दोस्तों याद रखें, DY Patil stadium आपका कहां पड़ता है? मुंबई में पड़ता है। AFC women Asian cup India की बात करेंगे दोस्तों तो ये आपका फुटबॉल टूर्नामेंट जीता गया चाइना के द्वारा, ठीक है। तो चाइना ने दोस्तों इस particular AFC women Asian cup India 2020 का फाइनल टाइटल जीता है, ये बात याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सी राज्य सरकार ने लॉन्च किया है ओपन एयर क्लासरूम प्रोग्राम, ठीक है, यानी कि ओपन एयर कक्षा कार्यक्रम परे शिक्षालय। क्या है? परे शिक्षालय, यानी कि पड़ोस, नेबरिंग स्कूल्स। तो प्राइमरी और प्री प्राइमरी स्टूडेंट्स के लिए ओपन एयर कक्षा कार्यक्रम यहाँ पे किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया? तो याद रखेंगे दोस्तों, ये शुरू किया गया है आपके वेस्ट बंगाल के द्वारा। किसके द्वारा? वेस्ट बंगाल के द्वारा इसको क्या किया गया? शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है, which state UT has launched of its kind quick response code based mechanism to certified and label handmade carpets. दोस्तों जो हाथ से निर्मित कालीन हैं उनको प्रमाणित करने के लिए और उनको लेबलिंग करने के लिए अपनी तरह की पहली बार एक QR code आधारित जो मैकेनिज्म शुरू करी है वो किसके द्वारा शुरू की गई है? दोस्तों ये शुरू की गई है जम्मू कश्मीर के द्वारा, ठीक है। जम्मू कश्मीर राज्य ने दोस्तों एक quick response code based mechanism यहाँ पे स्टार्ट की है जिससे हैंडमेड कारपेट्स को सर्टिफाई और लेबल किया जा सकता है। जम्मू कश्मीर के जो आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, आप सब लोग जानते ही हैं, मनोज सिन्हा जी, उनके द्वारा दोस्तों इस QR code based mechanism को लाया गया for the labelling the handmade carpets in Jammu Kashmir, ये बात याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रधानमंत्री केयर्स फंड्स 2020-21 में अब तक कितना यहाँ पे एलोकेशन देखने को मिल सकता है? According to the latest audited settlement statement of Pradhan Mantri cares fund. दोस्तों पीएम केयर्स फंड के जो भी ऑडिट स्टेटमेंट आया है तो उसमें कुल कितना पैसा 2020-21 में आपको देखने को मिला? दोस्तों प्रधानमंत्री का जो केयर्स फंड है उसमें जो टोटल पैसा देखने को मिला 2020-21 में वो 10,990 करोड़ रुपए देखने को मिला, ठीक है। और याद रखें जिसमें से 39,076 करोड़ रुपए अब तक खर्च हो चुके हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। 3976 करोड़ रुपए आपके खर्च किए जा चुके हैं।
अगला क्वेश्चन है, social justice and empowerment department ने स्माइल स्कीम लॉन्च की है न्यू दिल्ली में। तो आपसे पूछ रहा है स्माइल में एस का मतलब क्या है? एस का मतलब आपसे पूछ रहा है दोस्तों। स्माइल में एस का मतलब है सपोर्ट। क्या है? सपोर्ट। और है क्या ये, जरा देखते हैं। स्माइल, स्माइल में एस का मतलब क्या है? सपोर्ट, यानी कि दोस्तों मतलब सपोर्ट फॉर किसके लिए? एम फॉर होता है मार्जिनलाइज्ड, ठीक है, marginalised individuals for livelihood. Livelihood माने क्या होता है दोस्तों? जीवन यापिका आपकी, ठीक है, एंड एंटरप्राइज। है क्या ये, जरा सुनिएगा दोस्तों। यहां पे जो मार्जिनलाइज्ड इंडिविजुअल बोला गया है वो किसको बोला गया है दोस्तों? ये ट्रांसजेंडरों के लिए यूज किया गया है, राइट। ये स्कीम जो स्माइल स्कीम आप देख रहे हैं ये आपकी ट्रांसजेंडरों को कम्युनिटी के लिए लाई गई है, जिससे उनको सपोर्ट मिल सके, उनको जीवन यापिका मिल सके दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। या फिर उन लोगों के लिए जो भीख मांग रहे हैं, बैगिंग कर रहे हैं, तो दो कम्युनिटी, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी या वो लोग जो बैगिंग कर रहे हैं, याद रखेंगे, ठीक है। इसमें दो स्कीम्स भी, इसमें सेंट्रल की स्कीम्स हैं हमारी, जिसमें दोस्तों एक स्कीम कॉम्प्रिहेंसिव रिहेबिलिटेशन की बात करती है, welfare of the transgender persons, और एक बात करती है comprehensive rehabilitation of person engaged in the act of begging, यानी कि जो हमारे बैगिंग से और जो हमारे ट्रांसजेंडर लोग हैं उसके लिए ये ध्यानपूर्वक स्कीम चल रही है दोस्तों। इसके लिए लगभग 365 करोड़ रुपए का आवंटन मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के द्वारा किया गया है और ये काफी इंपॉर्टेंट स्कीम है। ऐसे क्वेश्चन यूपीपीसीएस, बीपीएससी, यूपीपीसीएस, यूपीएससी जैने कितने एग्जाम्स डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछते हैं, उनके फेवरेट क्वेश्चंस हैं ये। स्माइल में एस की फुल फॉर्म क्या है, स्माइल स्कीम किसके लिए है, ये क्वेश्चंस आपके पेपर में बार बार आपसे पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने साइन किया है एक पैक्ट कौन से देश के साथ for the transformation of the sheep farming sector in the union territory. Jammu और कश्मीर सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश में भेड़ पालन क्षेत्र के परिवर्तन के लिए, भेड़ पालन क्षेत्र की बात कर रहे हैं, किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? दोस्तों ये है आपकी कंट्री, कोई बताएगा? एनीवन? याद रखेंगे न्यूजीलैंड। क्या है दोस्तों आपकी? न्यूजीलैंड, याद रखें, ठीक है। कैपिटल भी सबकी याद रखें दोस्तों। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन। और साउथ अफ्रीका की राजधानी सबको पता होनी चाहिए। साउथ अफ्रीका की पहली राजधानी है केप टाउन, ठीक है, सबको पता होगा। तीन राजधानी है साउथ अफ्रीका की, एक है दोस्तों केप टाउन, एक है आपकी प्रिटोरिया। क्या है दोस्तों? प्रिटोरिया, विक्टोरिया नहीं, प्रिटोरिया। अरे बोलो, केप टाउन और प्रिटोरिया, क्या बोला? प्रिटोरिया। और एक क्या है? ब्लूमफोंटेन। क्या है? मैं लिख देता हूं, ब्लोएम फोर्टन, ठीक है, हिंदी इंग्लिश में लिखना चाहे लिख सकते हैं। तो ब्लोएम मतलब BLOEM, ठीक है, और फॉन्टम, फॉन्टन माने क्या है, फॉन्टन, ठीक है, ब्लोएम फॉन्टन। ये आपकी क्या है, आपकी साउथ अफ्रीका की राजधानी है, याद रखिएगा। न्यूजीलैंड से एक और क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री का नाम, वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, जैसिंडा की बात करेंगे, ठीक है, जैसिंडा अर्डर्न आपकी दोस्तों ये न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं, बहुत इंपॉर्टेंट और यंग आपकी ये देखने को मिलेंगी आपको क्या, आपकी प्रधानमंत्री, ठीक है, बहुत ही युवा प्रधानमंत्री आपके सामने आपको देखने को मिलेंगी। दोस्तों जिन लोगों को वीडियो को शेयर नहीं किया है, एक तो अपने जो भी ग्रुप्स में आप हैं उस ग्रुप में इस लिंक को शेयर कर दीजिएगा। मैक्सिमम स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि क्लास चल रही है, काफी को पता ही नहीं। अगली बात करेंगे दोस्तों प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना, अगेन इंपॉर्टेंट योजना दोस्तों। दोस्तों ये आपकी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज की योजना है और मुझे पता होगा जो बच्चे मेरी इकोनॉमिक्स की क्लास लास्ट क्लास ली होगी उसमें मैंने आपसे कहा था कि करंट अफेयर्स पर फोकस रखेंगे तो आपको चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। तो प्रधानमंत्री किसान संपदा की बात अगर हम करेंगे योजना की, तो ये फ्लैगशिप स्कीम है ministry of food processing industry की। यानी कि दोस्तों आपका फूड प्रोसेसिंग का मतलब होता है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की, ठीक है। तो इसको यहां पे एक्सटेंड किया गया है from the period of 2021-22 to 25-26 till March 2026। तो कितना आउटले यहाँ पे दोस्तों दिया जा रहा है इस मंत्रालय, इस स्कीम के तहत, तो याद रखेंगे 4600 करोड़ रुपए इस स्कीम के तहत दिया जा रहा है, ठीक है। बोलो बात समझ में आई नहीं समझ में आई? दोस्तों भारत में खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, ये पहल की गई है और किसानों को अच्छा मूल्य मिल पाए, किसानों को मदद मिल सके, रोजगार भी पैदा कर सके, किसानों की आय दुगनी कर सके, इन सब के लिए योजनाएं चलाई जाती हैं, ये बात याद रखें। देखो कृषि उपज की बर्बादी कम से कम हो। फूड प्रोसेसिंग का मतलब ये होता है कि आप एक रॉ मटेरियल से लेके फूड को और फाइनल जब कंज्यूमर उसको ले रहा है, कंज्यूम कर रहा है, तब तक प्रॉपर जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है पूरा प्रॉपर, वो सब कुछ इसमें देखा जाता है दोस्तों। उसमें पैकेजिंग भी होती है, लेबलिंग भी होती है, आप ग्रेडिंग भी करते हो, बहुत सारी चीज़ें फूड प्रोसेसिंग में होती हैं, ये बात ध्यान रखें। तो 4600 करोड़ याद रखें दोस्तों, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। अगला क्वेश्चन है, यूनियन कैबिनेट ने दोस्तों Indian footwear and leather development programme को यहाँ पे अप्रूव किया है। तो दोस्तों इसको कंटिन्यूशन किया जा रहा है 2021-22 से, तो 1700 करोड़ रुपए से, ठीक है। तो 17 करोड़ रुपए का यहाँ पे वित्तीय परिव्यय यहाँ पे दे दिया गया। तो कब तक ये आपका खर्च किया जाएगा दोस्तों, कब तक इस उद्योग में यहाँ पे ये समीक्षा करने की बात की गई है कि यहाँ तक हम इतना पैसा दे देंगे और मंजूरी भी दे दी गई है। तो दोस्तों याद रखें, जो आपका भारतीय फुटवेयर और लेदर डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसमें 31 मार्च 2026 तक का आपका ये फर्दर फाइनेंशियल आउटले आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के डायरेक्टर के रूप में को किसको नामित किया गया है? दोस्तों विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के जो डायरेक्टर हैं वो हैं उन्नी कृष्णन नायर साहब। कौन है? उन्नी कृष्णन नायर साहब। आपके सही बोल रहा हूँ, गलत तो नहीं बोल रहा, जरा बता दीजिएगा। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट आपके, याद रखिएगा, एक वैज्ञानिक हैं और लॉन्च व्हीकल स्पेशलिस्ट हैं, राइट। क्या नाम है दोस्तों? उन्नी कृष्णन नायर। इनको दोस्तों विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का नया डायरेक्टर बनाया गया है। आपके मन में आ रहा होगा दोस्तों इनको ही क्यों बनाया गया? दोस्तों इनसे पहले थे एस सोमनाथ। कौन थे? एस सोमनाथ। और आप सब लोग जानते हैं दोस्तों एस सोमनाथ जो थे इनको दोस्तों इसरो का चीफ बनाया गया है। भारतीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र का क्या बनाया गया है दोस्तों? इनको चीफ बनाया गया है। इसलिए एस सोमनाथ का पद खाली हुआ इसके लिए, क्योंकि पहले एस सोमनाथ थे, उनकी जगह पे उन्नी कृष्णन साहब को यहाँ पे लाया गया है। ये बात ध्यान रखिएगा। अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? क्लियर है बात? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर आपको पता ही है, ये पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है आपके इसरो का, ठीक है। किसका? इसरो, इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेगा। रिसर्च सेंटर है, ठीक है। क्या है? रिसर्च सेंटर है, स्पेशली रॉकेट्स में और स्पेस व्हीकल जो सैटेलाइट प्रोग्राम के लिए हम लॉन्च करते हैं उसमें ये काम करता है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों वीसीसी इसका विक्रम साराभाई का? तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों मेडीबडी के ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? मेडीबडी के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं आपके अमिताभ बच्चन, ठीक है। दोस्तों मेडीबडी क्या है? मेडीबडी आपका डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म है, ठीक है। ये डिजिटली आपकी हेल्थ की केयर करता है, तो ये वो प्लेटफॉर्म है आप लोगों का। तो इन्होंने अमिताभ बच्चन ने साइन किया है दोस्तों। ये आपका क्या साइन किया है? ये आपका जो भी ये कॉन्ट्रैक्ट है एज अ ब्रांड एम्बेसडर। अगला क्वेश्चन आप लोगों का है, 18वां लेट माधवराव लिमाय पुरस्कार एफिशिएंट एमपी के रूप में, यानी कि कार्यक्रम खासदार कैटेगरी में किसको चुना गया है? बताइए दोस्तों, किसको 2020-21 के लिए 18वां स्वर्गीय माधवराव लिमये अवार्ड दिया गया? ये बात याद रखें। बताइए किसको दिया दोस्तों, याद रखें।
जरा बताइए क्या आता है दोस्तों। याद रखें यह है आपके नितिन गडकरी साहब, ministry of road transport and highway, सड़क परिवहन एवं आपका राष्ट्रीय राजमार्ग के मंत्री नितिन गडकरी साहब को एफिशिएंट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के रूप में चुना गया है। दोस्तों इसके बाद बात करेंगे इसरो के द्वारा डीकमीशन किया गया which communication satellite through 11 reorbiting manoeuvres after 14 year service. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने 14 साल की सेवा के बाद 11 पुनः परिक्रमा युद्धाभ्यास के माध्यम से किस संचार उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया है? तो याद रखेंगे दोस्तों इनसैट 4B को कर दिया है। एंड what is INSAT? तो इनसैट की फुल फॉर्म होती है दोस्तों इंडियन नेशनल सैटेलाइट। क्या बोलते हैं? इंडियन नेशनल सैटेलाइट आपकी फुल फॉर्म होती है इनसैट की। और कई बार मैंने आपको जीसैट की फुल फॉर्म भी बताई है दोस्तों। जीसैट की फुल फॉर्म होती है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। क्या होती है? जियो स्टेशनरी सैटेलाइट आपकी फुल फॉर्म होती है किसकी? जीसैट की। ये बात याद रखेंगे। समझ में आ रही है भैया बात? नहीं समझ में आ रही? समझ में आ रही है। अगला क्वेश्चन आप लोगों का है, इंडिया ने साइन किया है agreement with the United Nations World Food Programme for the distribution of 50,000 MT of wheat to as part of a humanitarian assistance. Bharat ने दोस्तों मानवीय सहायता के हिस्से के रूप में 50,000 मीट्रिक टन गेहूं के वितरण के लिए संयुक्त राष्ट्र के विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ समझौते हस्ताक्षर पर साइन किए हैं। दोस्तों याद रखें यहाँ पे यूनाइटेड नेशन के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम में 50,000 मीट्रिक टन वीट यहाँ पे अफगानिस्तान को क्या है पहुंचाया जाएगा। कहां पहुंचाया जाएगा? अफगानिस्तान को। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर आपको पता ही है, रोम में आपको देखने को मिलेगा, याद रखेंगे। और इसको फाउंड कब किया गया था दोस्तों? 1961 में फाउंड किया गया था और काफी इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। जिस तरीके से आपका FAO होता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, उसी तरीके से आपको ये देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा। अरे भैया बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? जल्दी से बता दीजिएगा। बात सबको समझ में आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, first ever country to allow drone flights in civilian air space. अपने दोस्तों सिविलियन एयर स्पेस में, अपने नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? दोस्तों बताएं दोस्तों, ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बन गया है जो अपने देश में ड्रोन उड़ाने की बात कर रहा है? आंसर करें। कौन यहाँ पे दोस्तों ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश बना? काफी अच्छा क्वेश्चन है आप सब लोगों के लिए। बताएं दोस्तों क्या क्वेश्चन होगा, सब लोग आंसर करें और मजे से पढ़ते रहें। पीडीएफ में आंसर टिक करने में आपको आसानी होगी।
जी बताइए। इजराइल, बहुत बढ़िया, सब स्टूडेंट आंसर करें भाई, वेरी गुड, सब स्टूडेंट सही आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया जी। तो दोस्तों याद रखिएगा यहां पे इजराइल आप लोगों का राइट आंसर है। इजराइल दोस्तों इसने अपने नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति दे दी है इजराइल ने। इजराइल की राजधानी सबको पता ही है क्या है, जेरूसलेम आपकी इजराइल की राजधानी है। करेंसी क्या है? इजरायली शकील आपकी करेंसी है दोस्तों। इशाक हर्जोग कौन? इशाक हर्जोग कौन है? प्रेसिडेंट हैं। प्राइम मिनिस्टर कौन है? Naftali Bennett. Prime minister कौन है? Naftali Bennett is the prime minister, याद रखें। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रेसिडेंट ऑफ जर्मनी अगले 5 साल के लिए किसको रीअपॉइंट किया गया है? दोस्तों जर्मनी के राष्ट्रपति के रूप में अपॉइंट किया गया है फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर को, ठीक है। और आपको चांसलर का नाम भी पता होगा दोस्तों, जो आपकी जर्मनी के चांसलर हैं इनका नाम है ओलाफ स्कॉल्ज। कौन है? ओलाफ स्कॉल्ज आपके जर्मनी के चांसलर हैं, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने 1 लाख रोजगार पैदा करने के लिए अगले 5 वर्षों के लिए नई IT और पर्टिकुलर ITS policy यहां पे नीति की घोषणा की है? आंसर करें, सब लोग आंसर करिएगा दोस्तों। किसने दोस्तों यहाँ पे IT और ITS, देखो IT का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और ITS का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अनेबल्ड सर्विस, ऐसी सेवाएं जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सूचना प्रौद्योगिकी पर आधारित हैं। तो आने वाले 5 साल के लिए 1 लाख एम्प्लॉयमेंट की बात करती है आपकी गुजरात सरकार। याद रखें गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल साहब के द्वारा इस चीज को अनाउंस किया गया था, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों का, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम की अगर हम बात करते हैं यूएनईपी की, दोस्तों इसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया था कौन से स्टेट गवर्नमेंट के साथ, कौन सी राज्य सरकार के साथ, जो कि राज्य में दोस्तों माझी वसुंधरा कैंपेन को फोकस करेगा। किसको फोकस करेगा? माझी वसुंधरा को क्या करेगा? फोकस करेगा। दोस्तों माझी वसुंधरा का मतलब होता है माई अर्थ। क्या मतलब है दोस्तों? माई अर्थ, ठीक है। याद रखें एनर्जी यानी कि ऊर्जा और एनवायरमेंटल डेवलपमेंट के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया था और यूएनईपी ने इसको यहाँ पे जो एमओयू साइन किया गया वो किया गया दोस्तों महाराष्ट्र के साथ। किसके साथ? महाराष्ट्र के साथ। तो यहाँ के नागरिकों को जलवायु परिवर्तन से होने वाले जो भी आपकी इंपैक्ट हैं उन पर फोकस करवाने का लक्ष्य इसमें रखा गया था। दोस्तों यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो केन्या की राजधानी नैरोबी में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ऑपरेशन आहट ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए किसके द्वारा लॉन्च किया गया? दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखें ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। दोस्तों कई बार यह देखा जाता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग जब आप किसी गरीब स्थान से मानव की तस्करी करते हैं, महिलाओं को, बच्चों को लेकर आते हैं और उन्हें गलत गलत किसी भी सेक्टर में आप छोड़ देते हैं, चाहे उनसे बंधुआ मजदूरी करवानी हो, चाहे प्रोस्टिट्यूशन करवाना हो। तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने यहाँ पे ऑपरेशन आहट स्टार्ट किया है, क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस से दोस्तों क्या होता है, अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हो तो उससे आप लोगों का ट्रैफिकिंग क्या हो जाती है, आसान हो जाती है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे वाला क्वेश्चन आपका क्या है, भारत का पहला commercial scale biomass based hydrogen plant आपका भारत के कौन से राज्य में इनॉग्रेट किया जा रहा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। भारत का पहला वाणिज्यिक पैमाने पर बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य में किया जाएगा? तो याद रखें दोस्तों, ये राज्य है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के राज्यपाल इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखेंगे, मंगू भाई, नंगू भाई नहीं, मंगू भाई, मंगू भाई सी पटेल आपके मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री मामा जी पता ही है आप लोगों को, शिवराज सिंह चौहान की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका है, कौन से केंद्र शासित प्रदेश ने ये पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जिसने दोस्तों नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम को इंटीग्रेट किया है, ठीक है, which marks a major leap in ease of doing business। बताइए दोस्तों, तो कौन से केंद्र शासित प्रदेश ने नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में एक बड़ी छलांग लगाता है? जरा आंसर करें दोस्तों। ये है आपका जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर पहला यूनियन टेरिटरी जिसने अपना नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम यहाँ पे क्या किया है, चलाया है, ये बात याद रखिएगा। अरे बोलो, बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। सोशल मीडिया कंपनी कौन सी है जिसने दोस्तों टेक अ ब्रेक कैंपेन यहाँ पे लाने की कोशिश करी है, जो कि सोशल मीडिया पर कहते हैं कि आप ब्रेक लीजिए, उसको एंकरेज करता है। दोस्तों टेक अ ब्रेक कैंपेन को यहाँ पे एंकरेज करने के लिए ये कैंपेन चलाई गई थी इंस्टाग्राम के द्वारा कि भैया पूरे दिन रील्स देखते रहोगे, मम्मी मारेगी नहीं, पापा मारेंगे नहीं, तो इंस्टाग्राम वाला जो है वो थोड़ा सा याद रखिएगा है, सारने वारना कौन सा वो गाना चलता रहता है, दुनिया भर के गाने आ रहे हैं, चलेगा। तो इंस्टाग्राम ने दोस्तों कहा था आप भी टेक अ ब्रेक लीजिएगा, if you continuously watching the reels then please take a break from these reels, ठीक है, वॉचिंग मत किया करो दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, Reserve Bank of India as the buyer of gold among central bank of the world in 2021। 2021 में दुनिया के केंद्रीय बैंकों में सोने के खरीदार के रूप में भारतीय रिजर्व बैंक की रैंक क्या है? दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक की रैंक सोने के खरीदार के रूप में है नंबर 2, ठीक है, कितनी है? नंबर 2 आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अरे बोलो, बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? क्लियर हो रही है बात? वीडियो को लाइक नहीं करोगे, शेयर नहीं करोगे? शेयर कर दो यार, अपने साथियों के पास इस वीडियो को शेयर जरूर करें। और यहाँ पे मैं शुक्रिया करूंगा उन बच्चों का जो सिंसियरिटी से क्लास को एक्सेस कर रहे हैं। रियली अप्रिशिएट you guys, बहुत अच्छी बात है, really appreciate you. Sachin Kumar Shukla, Sonali Singh and Priyanka Bhaskar, Geeta, Aditi, Shikha Bhaskar, Brajmohan, Madhuri, many more students. चलेगा, बढ़ते हैं अगले कदम की ओर। अगला कदम दोस्तों हमारा आता है, नितिन गडकरी ने दोस्तों इनॉग्रेट किया है 14.5 kilometre long rail cum road bridge over Ganga river. ठीक है, तो नितिन गडकरी साहब ने दोस्तों बिहार के मुंगेर में गंगा नदी पर 14.5 किलोमीटर लंबे रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किया। दोस्तों इसे कितने रुपए की लागत से NH 333B पर बनाया गया है, बताइए दोस्तों। दोस्तों याद रखें 696 करोड़ रुपए की लागत से नितिन गडकरी साहब ने 14.5 kilometre long rail cum road bridge Ganga river पर मुंगेर बिहार में बनाया है। और कौन से हाईवे पे बनाया है? 333B पर बनाया है। ये बात ध्यान रखिए, नीचे आपको फोटो दिख रहा होगा। ठीक है, इससे दोस्तों ट्रैफिक जाम जैसी समस्याओं का निदान आपको देखने को मिलेगा। मुंगेर सिटी तो आपको पता ही है कितनी फेमस है बिहार के लिए। क्यों फेमस है बताएगा कोई बच्चा? बताओ दोस्तों। बिहार का एक मेजर टूरिस्ट और पिलग्रिम साइट है आपकी मुंगेर। वाई? कोई बताओ? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे प्राचीनतम इतिहास की अगर हम बात करें, प्राचीनतम कल्चर की बात करें, एजुकेशन की बात करें, तो उन सब में आपका मुंगेर अव्वल दर्जे पर आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Indian fast moving consumer goods FMCG, very important दोस्तों। इसकी फुल फॉर्म एक पेपर में आ गई थी कि FMCG की फुल फॉर्म बताओ। तो FMCG का मतलब होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। ठीक है, तो फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स की जो कंपनी है दोस्तों, इसमें से India's first 100% plastic waste neutral company कौन सी बन गई है? यानी कि प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल, कोई भी प्लास्टिक वेस्ट यहां पे नहीं देखने को मिलेगी। तो दोस्तों याद रखें Dabur India Limited, Dabur India Limited आपकी इंडिया की पहली 100% प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी बन गई है। और हेडक्वार्टर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा वेहर इन गाजियाबाद उत्तर प्रदेश। ठीक है, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में इसका हेडक्वार्टर है। दोस्तों मरु महोत्सव आपके भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? दोस्तों मरु महोत्सव मनाया जाता है आपके राजस्थान राज्य में। इसको एक नाम से और जानते हैं, याद रखें, जैसलमेर, जैसलमेर डेजर्ट फेस्टिवल। क्या बोला? जैसलमेर डेजर्ट फेस्टिवल के नाम से भी इसको मनाया जाता है। इसके बाद बात करेंगे विश्व दलहन दिवस आपका हर साल कब मनाते हैं? दोस्तों विश्व दलहन दिवस हर साल मनाया जाता है 10 फरवरी को। कब मनाते हैं दोस्तों? 10 फरवरी को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सेफर इंटरनेट डे हर साल कब मनाते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूथ के लिए, मतलब हमारे युवा वर्ग के लिए, भारत के लिए। तो 8 फरवरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके साथ साथ आपको इसकी थीम भी पता होनी चाहिए। 2022 की जो थीम है दोस्तों सेफर इंटरनेट डे की, आसान है, नाम पे ही पड़ी है, together for a better internet. एक साथ हम बेटर इंटरनेट की बात करते हैं। दोस्तों आप सबको पता होगा सेफर का मतलब क्या होता है, किसी भी तरीके के डेटा लीक की समस्या ना हो, कोई आपकी आईडी हैक ना करे, बहुत सारे फाइनेंशियल फ्रॉड्स वगैरह ना हो, इनको ध्यान रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है <clears throat> अटल टनल दोस्तों लॉन्गेस्ट हाईवे टनल आपकी 10,000 फीट के ऊपर यहां पे रिकॉग्नाइज की गई है वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के द्वारा। तो अटल टनल की लेंथ आपसे पूछ रहा है कितनी है। तो दोस्तों अटल सुरंग को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स द्वारा 10,000 फीट से ऊपर की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में मान्यता दी गई है। अटल सुरंग की लंबाई कितनी है बताओ दोस्तों, कितनी है? आसान क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितनी है? 9.02 किलोमीटर, ठीक है। और आपको पता होगा दोस्तों अटल टनल जो है, ये जो हाईवे है आप लोगों का, ये रोहतांग पास के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। लो चलो मैं एक चीज दिखाता हूं, जादू देखना है, जादू देखिएगा। कौन है ये, दिख रहे हैं कोई आपको स्पेशल आदमी भारत के? जी दिख रहे नहीं दिख रहे? कौन है ये, दिख रहे नहीं बाबूजी, कौन है? <clears throat> देखो शेर है, शेर है, अपने आप को शेर कहते हैं भैया। अगला क्वेश्चन है, फाइजर इंडिया के चेयरमैन कौन है? फाइजर कंपनी तो आपको पता ही है दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट कंपनी है। फाइजर कंपनी की अगर मैं आपसे बात करूंगा तो उसके चेयरमैन है आप लोगों के कौन है? प्रदीप शाह, <clears throat> ठीक है। प्रदीप शाह आपके फाइजर इंडिया के दोस्तों चेयरमैन हैं, बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। एमबीए डिग्री ले रखी है दोस्तों हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से एमबीए की डिग्री लेके बैठे हुए हैं आपके फाइजर इंडिया के चेयरमैन। दोस्तों डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज, वित्तीय सेवा विभाग, यानी कि जो आपका वित्त मंत्रालय का वित्तीय सेवा विभाग है, इसमें सचिव के रूप में किसने नियुक्त किया है? दोस्तों वित्त मंत्रालय का वित्तीय सेवा विभाग में सचिव के रूप में नियुक्त किया है संजय मल्होत्रा ने। तो संजय मल्होत्रा को दोस्तों यहाँ पे क्या बनाया गया है? आप लोगों का डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज का सेक्रेटरी बनाया गया है। आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा दोस्तों, गुरुजी ये फाइनेंशियल सर्विसेज क्या होती हैं और कैसा डिपार्टमेंट है? दोस्तों जैसे आपके यहाँ पे बैंक हो गए, जितने भी आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वित्तीय संस्थान हैं, चाहे वो एनबीएफसी हो, चाहे एमएफआई हो, चाहे स्मॉल एंड फाइनेंस बैंक हो, चाहे आपके दोस्तों इंश्योरेंस कंपनीज हो, चाहे आपका कोई नेशनल पेंशन सिस्टम चल रहा हो या अंतरराष्ट्रीय बैंकिंग चल रही हो, इन सबको कवर करती है आपकी डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कौन सी राज्य सरकार ने 3 साल का एमओयू साइन किया है ब्रिटिश काउंसिल के साथ, ठीक है, और ये रिन्यू कर रहे हैं पार्टनरशिप को अपनी एजुकेशन में, इंग्लिश में एंड आर्ट्स में। तो यहाँ पे ब्रिटिश काउंसिल के साथ दोस्तों जो टाई अप किया गया है वो तेलंगाना सरकार के द्वारा किया गया है, ये बात याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने दोस्तों जीवा प्रोग्राम लॉन्च किया है जो दोस्तों नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए कर रहा है, ठीक है। इसका जो अभी एक वाटर शेड और वादी प्रोग्राम चल रहा है 11 स्टेट्स में, तो नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए जीवा प्रोग्राम किस इंस्टीट्यूट के द्वारा लॉन्च किया गया?
दोस्तों जीवा प्रोग्राम लॉन्च किया गया नाबार्ड के द्वारा। किसके द्वारा? नाबार्ड के द्वारा। आपके भारत में रूरल डेवलपमेंट और लैंड डेवलपमेंट को लेके जो एजेंसी है उसको ही हम क्या बोलते हैं? नाबार्ड बोलते हैं। <clears throat> ठीक है, हेडक्वार्टर नाबार्ड का दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कहां पे? मुंबई में आपका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे <clears throat> नन्ना शेले नन्ना कोटगे। क्या बोला? नन्ना शेले नन्ना कोटगे। तो स्कूलों की बुनियादी ढांचे की जरूरतों को पूरा करने, उनको मदद करने के लिए जो ऐप विकसित किया गया है नन्ना शेले नन्ना कोटगे, <clears throat> तो किसके द्वारा किया गया है? जी नाम से समझ में आ रहा होगा दोस्तों, कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक सरकार ने इस <clears throat> नन्ना शेले नन्ना कोटगे ऐप को लॉन्च किया है, जिससे स्कूलों की हालत को सुधारा जा सकता है। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, नन्ना शेले नन्ना कोटगे, इसका हिंदी में रूपांतरण याद रखेंगे, ओ सॉरी इंग्लिश में बता देता हूं, याद रखें my school and my contribution, मेरा स्कूल और मेरा कंट्रीब्यूशन। ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट ऐप आप देखेंगे, कर्नाटक सरकार के द्वारा लाया गया। दोस्तों यहाँ पे THDC India limited ने साइन किया है एक पैक्ट और ये 10,000 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 10,000 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट से कौन से स्टेट में? 10,000 करोड़ रुपए के निवेश से 10,000 मेगावाट सौर ऊर्जा परियोजनाओं के निर्माण के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किसके साथ किए गए हैं? <clears throat> तो याद रखें दोस्तों, राजस्थान के साथ किए गए हैं। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता THDC क्या है, तो आप लोगों ने दोस्तों टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का नाम सुना होगा। तो ये टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन आपका लिमिटेड, या आपका THDC पहले हुआ करता था, याद रखेंगे, जो कि आपका national thermal power corporation NTPC के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। तो NTPC की ऑनरशिप के अंतर्गत आपका THDC क्या करता है, काम करता है। ये आपका बेसिकली ऋषिकेश उत्तराखंड में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे राजस्थान के लिए पर्टिकुलर ये पोर्शन सेक्शन सैंक्शन किया गया है। दोस्तों यहाँ पे भाई आ गए हमारे, भाई की बात करेंगे पॉल हेनरी सांडोगो। ठीक है, दामीबा नाम भी तकड़ा है इनका और इनका बॉडी स्ट्रक्चर भी तकड़ा है। ठीक है, आप लोग शायद बिहार के स्टूडेंट्स हैं, शायद आप एक देखते होंगे चैनल धाकड़ न्यूज देखते हैं, तो उसमें जो न्यूज रिपोर्टर हैं वही हैं और कोई और नहीं। दोस्तों पॉल हेनरी सांडोगो दामीबा को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में घोषित किया गया है? दोस्तों याद रखें ये हैं आपके बुर्किना फासो। ठीक है, बुर्किना फासो के आपके राष्ट्रपति <clears throat> क्या हैं? बुर्किना फासो के राष्ट्रपति। बुर्किना फासो को देखने की कोशिश करते हैं तो बुर्किना फासो आपको कहां दिख रहा है, कोई बताएगा भैया? किसी को दिख रहा है बुर्किना फासो?
अरे बता दो कहाँ दिख रहा है बुर्किना फासो? <clears throat> नहीं दिख रहा, दिख जाएगा ध्यान से देखना। <clears throat> ठीक है, दिख जाएगा ध्यान से देखना। ये रहा बुर्किना फासो। दोस्तों याद रखेंगे, सबसे पहले तो बुर्किना फासो की राजधानी आपको सबको पता होनी चाहिए। तो याद रखें इसकी राजधानी है ओगाडोगू। क्या राजधानी है दोस्तों? ओगा, बोलो क्या बोला? ओगाडोगू। क्या बोला? Ouagadougou, right. Ouagadougou is the capital of Burkina Faso and the currency is CFC franc, ठीक है, CFA franc, sorry CFA franc आपकी इसकी करेंसी है, याद रखिएगा, it's very important Burkina Faso. और अफ्रीका कॉन्टिनेंट की विशेषता मैंने आपको बात पहले भी बताई थी दोस्तों। अफ्रीका कॉन्टिनेंट एक ऐसा महाद्वीप है जिससे आपकी तीन line Tropic of Cancer, equator और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन होकर गुजरती हैं, ठीक है, तीनों लाइन आपकी इससे होकर गुजरती हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट से, ये बात याद रखेंगे। अरे बोलो बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही भैया? समझ में आ रही है? तो अगला बता दो, सीबीआई ने दोस्तों गुजरात बेस्ड एबीजी शिपयार्ड पर यहां पर फाइनेंशियल फ्रॉड का मुकदमा चलाया है और ये अब तक का सबसे बड़ा फ्रॉड केस रजिस्टर्ड हुआ है किसी भी बैंक के लिए। तो आपको ये बताना है दोस्तों कि सीबीआई के द्वारा कितने करोड़ रुपए का यहाँ पे फाइनेंशियल फ्रॉड किया गया। दोस्तों ये फाइनेंशियल फ्रॉड किया गया है 22,842 करोड़ रुपए का और करने वाले हैं माननीय बनिए साहब ऋषि अग्रवाल साहब। ऋषि अग्रवाल साहब, इसके खिलाफ एफआईआर करी जा चुकी है। मुंबई शिपयार्ड जो आपकी ये कंपनी है एबीजी शिपयार्ड, ये आपकी दोस्तों मुंबई बेस्ड कंपनी है और इस पर कंप्लेंट की जा चुकी है। ये आपके सीएमडी हैं Rishi Agarwal, chairman and managing director हैं, याद रखेंगे दोस्तों। इसके बाद बात करेंगे जो आपकी मॉस्पी है। मॉस्पी मतलब ministry of statistics and programme implementation, यानी कि सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय। इसने भारत की gross domestic product GDP deflator आपका 2023 के लिए कितना यहां पे देने की बात की है। दोस्तों जीडीपी डिफ्लेटर जो पहुंचा है वो 3 से 3.5% पहुंचा है। जीडीपी डिफ्लेटर क्या होता है, इसके लिए आप देख सकते हैं मेरी इन्फ्लेशन की क्लास, उसमें मैंने आपको जीडीपी इन्फ्लेटर इकोनॉमिक्स के क्रैश कोर्स में बता रखा है, वहां से आप इस चीज को समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों सीपीआई, सेम क्वेश्चन दोस्तों कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में, इकोनॉमिक्स का जो क्रैश कोर्स है सेम उसमें मैंने आपको बता रखा है कि सीपीआई क्या होता है। दोस्तों मंथ ऑफ जनवरी की अगर हम बात करेंगे तो सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आपका 6.01% देखने को मिला, ठीक है। और आपको पता है दोस्तों भारत में इन्फ्लेशन की लिमिट कितनी है, 4 से 5%। तो आप ये कह सकते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की अपर लिमिट पर आपको सीपीआई महंगाई देखने को मिलेगी। Those students who want to study CPI क्या होता है, महंगाई कैसे निकलती है, महंगाई की लिमिट क्या होती है, रिटेल इन्फ्लेशन क्या होता है, होलसेल इन्फ्लेशन क्या होता है, उसके लिए आप क्लास 1 और क्लास 2 देख लीजिएगा। इकोनॉमिक्स क्रैश कोर्स की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी।
तो वहां पे आपको ये सब कुछ ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। दोस्तों एयर इंडिया के MD and CEO किसको अपॉइंट किया गया है? दोस्तों वैसे इनका नाम है इल्कर आईसी, ठीक है, लेकिन दोस्तों इन्होंने अपना अपॉइंटमेंट खुद से लेने की मना कर दी है, ठीक है। इल्कर जो आईसी साहब हैं ये टर्किश एयरलाइन यानी कि टर्की के एयरलाइन के चेयरमैन हैं आपके, ठीक है। तो इन्होंने फिलहाल मना कर दिया था इल्कर आईसी ने, याद रखिएगा। तो पेपर में क्वेश्चन आता है तो आप इल्कर आईसी आंसर करेंगे, इसके अलावा क्वेश्चन वैसे आने के चांसेस नहीं बनते इस बार, क्योंकि अभी मना कर रखा है तो क्वेश्चन नहीं आएगा ये, वैसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है, फिर भी याद रखें इल्कर आईसी का नाम। दोस्तों बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल बनाया था चार धाम प्रोजेक्ट के ऊपर, ठीक है, तो उसका यहाँ पे उसके चेयरमैन के रूप में जो चेयरमैन थे उसमें से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, चार धाम प्रोजेक्ट के जो पैनल बना था। तो आपको पूछ रहा है कि चार धाम प्रोजेक्ट परियोजना पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त पैनल के अध्यक्ष के रूप में जिसने इस्तीफा दिया उनका नाम क्या है? दोस्तों ये हैं आपके कौन? रवि चोपड़ा साहब। कौन है दोस्तों? रवि चोपड़ा साहब की यहाँ पे बात करेंगे। And he has resigned from the post of chairman of the Supreme Court appointed panel on Char Dham project, right. तो चार धाम प्रोजेक्ट जो है दोस्तों आपका, it is very important project. आप सबको पता होगा चार धाम यानी कि आपके यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ एंड केदारनाथ, इन सबको यहाँ पे डेवलप करने के लिए, उनको एक्सेसिबल बनाने के लिए, उनको इंप्रूव करने के लिए चार धाम प्रोजेक्ट आपके चलाए गए थे। And the Ravi Chopra is the chairman of the, जो चेयरमैन थे इस प्रोजेक्ट के, इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका यह है, Indian Air Force IAF, Indian Air Force, Indian Air Force भारतीय वायुसेना 4 दिवसीय सिंगापुर एयर शो 2022 में तेजस हल्के लड़ाकू विमान का प्रदर्शन करेगी। अभी जो सिंगापुर में एयर शो हो रहा है उसमें अपने हल्के लड़ाकू विमान का प्रदर्शन करेगी दोस्तों इन आपकी। तो आपको बताना है कि ये तेजस किसके द्वारा निर्मित किया गया। दोस्तों याद रखें तेजस को जो निर्मित किया गया है, कोई बताएगा दोस्तों किसने निर्मित किया है? एवरीवन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर करें सब students, very important question, answer करिएगा जी, बताइए। वेरी गुड दोस्तों, याद रखिएगा सॉरी, ये हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा, HAL के द्वारा आपका मैन्युफैक्चर किया गया है, ये बात ध्यान रखेंगे, it's very important. Next question पे मूव करते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने दोस्तों अप्रूव किया है कंट्री का सबसे biggest state of art wrestling academy in Indian Railway at. तो आपको ये बताना है <clears throat> सब स्टूडेंट्स को, इस क्वेश्चन का आंसर करना है। <clears throat> जी, रेल मंत्रालय ने भारतीय रेलवे में देश की सबसे बड़ी अत्याधुनिक कुश्ती अकादमी स्थापित करने की मंजूरी दी है, किस जगह पे? दोस्तों दिल्ली में आपकी रेल मंत्रालय ने, याद रखिएगा, भारतीय रेलवे में देश की सबसे बड़ी अत्याधुनिक कुश्ती अकादमी स्थापित करने की मंजूरी दी है दिल्ली में, याद रखेंगे, ठीक है। अगला <clears throat> question है, how to prevent the next pandemic, <clears throat> इस किताब को लिखने वाले कौन हैं? दोस्तों how to prevent the next pandemic इसको लिखने वाले हैं आपके Bill Gates, very important personality, you know very well, याद रखेंगे। अगला दोस्तों, फिक्की की एक कमेटी बनाई गई, स्मगलिंग और counterfeiting activities destroying the economy, अर्थव्यवस्था को नष्ट करने वाले तस्करी और जालसाजी गतिविधियों के खिलाफ जो फिक्की है दोस्तों, ठीक है, जो आपका फिक्की है, याद रखिएगा, उसकी एक समिति बनाई गई कास्केड, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है कि एंटी स्मगलिंग डे इसके द्वारा कब मनाया गया, याद रखें, और हर साल कब मनाए जाने की बात की गई है। दोस्तों हर साल आपका 11 फरवरी को, 11 फरवरी को एंटी स्मगलिंग डे आपका मनाया जाएगा, याद रखें। और फिक्की के बारे में आप सब लोग जानते हैं, फिक्की विक्की कुछ नहीं, क्या होता है फिक्की? फिक्की होता है दोस्तों फेडरेशन, क्या बोला? फेडरेशन, फेडरेशन माने होता है संघ, ठीक है। Federation of Indian Chambers, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, ठीक है। वाणिज्य एवं उद्योग के लिए आपका एक फेडरेशन है इंडियन चैम्बर्स, याद रखेंगे, जो कि 11 फरवरी को आपका ये मनाया जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। अरे भैया बात समझ में आ रही है सब स्टूडेंट्स को, कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से बता दीजिएगा आप लोग। 11 फरवरी आपका एंटी स्मगलिंग डे आपका मनाया जाता है। फिक्की के आपसे पूछ सकता है who is the president, तो याद रखें दोस्तों फिक्की के प्रेसिडेंट हैं आपके संजीव मेहता। कौन है दोस्तों? संजीव मेहता आपके फिक्की के प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है, which Indian city has ranked fifth as the most congested city in the Tom Tom traffic index ranking 2021? Tom Tom traffic index 2021 में सबसे भीड़ भाड़ वाले शहर के रूप में किस भारतीय शहर को पांचवा स्थान मिला? दोस्तों यहां पे भीड़भाड़ वाले शहर की बात करेंगे तो याद रखेंगे इसमें सबसे भीड़भाड़ वाला शहर रहा मुंबई, ठीक है। कौन सा रहा आपका? मुंबई, ये बात याद रखेंगे। अरे बोलो बात समझ में आई? आप कहोगे सर नंबर 1 पर कौन सा शहर था? तो एक नंबर 1 पर था दोस्तों आपका इस्तानबुल। इस्तानबुल दोस्तों कहां देखने को मिलेगा आपको? टर्की में देखने को मिलेगा। टर्की की कैपिटल क्या है दोस्तों? अंकारा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपको देखने को मिलेगा, इंडिया दोस्तों यहां पे हेल्प करेगी कौन सी कंट्री को लॉन्च करने में unitary digital identity framework model on the Aadhaar card. जैसे आपका आधार कार्ड होता है दोस्तों, तो उसमें आपका एक यूनिटरी डिजिटल आइडेंटिटी फ्रेमवर्क है, आपकी अपनी खुद की आइडेंटिटी है, डिजिटल आइडेंटिटी आपके लिए रखी है, चाहे थंब फिंगर से हो, आंखों से हो, जिससे भी हो। तो ये जो पद्धति है, ये जो हमारा सिस्टम है, इस फ्रेमवर्क को दोस्तों ये श्रीलंका के साथ यहाँ पे हेल्प करेगा, श्रीलंका के लिए स्टैब्लिश करने के लिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। श्रीलंका बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के हिसाब से। इसके प्रधानमंत्री दोस्तों महिंदा राजपक्षा, इसके राष्ट्रपति गोटबया राजपक्षा, इसकी करेंसी श्रीलंकन रुपी, इसकी capital Sri Jayewardenepura Kotte. One of the most important aspect आपसे पूछे जाने के चांसेस हैं हर एग्जाम्स में। और क्योंकि फाइनेंशियल क्राइसिस यहाँ पे आ रही है, आपको पता होगा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इसके समाप्त हो चुके हैं। दोस्तों करंट पॉलिसी रेपो रेट के according Reserve Bank of India की मॉनेटरी पॉलिसी में कितना रेपो रेट आपको देखने को मिला? दोस्तों रेपो रेट आपको देखने को मिलेगा 4%। And students who want to know क्या होता है रेपो रेट, उसके लिए आप इकोनॉमिक्स का क्रैश कोर्स देख सकते हैं। और इकोनॉमिक्स के क्रैश कोर्स की जो शुरू की 2 क्लास हैं उसमें मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है कि मॉनेटरी पॉलिसी कैसे काम करती है। दोस्तों एशिया का सबसे लार्जेस्ट 550 टन कैपेसिटी का बायो सीएनजी प्लांट गोवर्धन भारत के किस शहर में नरेंद्र मोदी साहब जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया? दोस्तों भारत का सबसे, एशिया का सबसे लार्जेस्ट 550 टन कैपेसिटी का बायो सीएनजी प्लांट गोवर्धन दोस्तों इंदौर शहर में आपको देखने को मिलेगा। किसमें देखने को मिलेगा दोस्तों? इंदौर शहर में आपको देखने को मिलेगा, याद रखिएगा कहां पे? इंदौर शहर में देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे India's first water taxi service. Bharat की दोस्तों पहली जल टैक्सी सेवा का उद्घाटन हमारे यहाँ पे केंद्रीय मंत्री सर्वानंदा सोनोवाल साहब के द्वारा किया गया। सर्वानंदा सोनोवाल के पास पहले खेल मंत्रालय रहा करता था, आपको पता होगा। अभी वर्तमान में दोस्तों ये port shipping and waterways के आपके कौन हैं? मिनिस्टर हैं, यानी कि बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय के मंत्री हैं दोस्तों। और याद रखें मुंबई में आपकी पहली वाटर टैक्सी सर्विस आपको देखने को मिलेगी। मैं उम्मीद करूंगा इस क्लास के लिंक को मैक्सिमम दोस्तों शेयर कर दें अपने साथियों के पास। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश की police smart card arms licence launch करने वाली भारत की पहली सुरक्षा बल बन गई है? दोस्तों पहली सिक्योरिटी फोर्स जो स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस यहाँ पे लॉन्च कर रही है, तो आपको पता होगा दोस्तों दिल्ली के द्वारा ऐसी पेशकश की गई है, याद रखेंगे दिल्ली इसको कर रही है। 75वीं वर्षगांठ दिल्ली पुलिस की देखने को मिली, उस ओकेजन पर दोस्तों ये आपका स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, यूनानी डे दोस्तों हर साल कब मनाया जाता है? दोस्तों यूनानी डे मनाया जाता है 11 फरवरी को। कब मनाते हैं? 11 फरवरी को मनाते हैं, याद रखेंगे। और ये बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है हकीम अजमल खान की। किसकी? हकीम अजमल खान, ठीक हो, याद रखें दोस्तों, भारतीय यूनानी आपके चिकित्सक हकीम अजमल खान के बर्थडे पर आपका यूनानी डे मनाया जाता है, ठीक है। और याद रखें, एक आपके भारत में आयुष मंत्रालय है। अभी तक आपको अगर MBBS के बारे में भी पता है तो आपको ये भी पता होगा, डॉक्टर में दोस्तों एक होते हैं आयुर्वेदा, एक होता है योगा एंड नेचुरलपैथी, एक होती है यूनानी, एक होती है सिद्ध, एक होती है होम्योपैथी। तो आपने कई डॉक्टर देखे होंगे, BAMS कई देखे होंगे, BUMS कई देखे होंगे, BHMS देखते नहीं देखते। होम्योपैथी के डॉक्टर की दुकान पे जाएंगे BHMS लिखा होगा, किसी आयुर्वेदा वाले के पास जाएंगे BMS लिखा होगा, लेकिन BAMS mostly दोस्तों आपको एलोपैथ की दवाई देते हुए दिखेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय दिवस महिलाओं और यहाँ पे बच्चियों का, महिलाओं और लड़कियों का साइंस में दोस्तों हर साल ग्लोबली कब मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट डे है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डे पेपर के हिसाब से, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों याद रखिए 11 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है महिलाओं और लड़कियों का। किसमें दोस्तों? साइंस में। इसकी थीम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉपी पे चाहें तो नोट कर लीजिएगा। थीम ऑफ पर्टिकुलर देश क्या है थीम दोस्तों? एक है इक्विटी, यानी कि यहाँ पे समानता की बात करते हैं, एक है दोस्तों डाइवर्सिटी यानी कि विविधता, एंड इंक्लूजन, ठीक है। क्या है इंक्लूजन? अरे बोलो, बात समझ में आई नहीं समझ में आई, जल्दी से बता दीजिएगा, ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन आपका, India Africa relations changing horizons. तो India Africa relations changing horizons नामक नई पुस्तक के लेखक का नाम आपसे पूछ रहा है, कौन है? दोस्तों याद रखेंगे ये हैं आपके, कौन है जल्दी से नाम बताएं दोस्तों, कौन है आपके? राजीव कुमार भाटिया। राजीव कुमार भाटिया दोस्तों ये आपके एम्बेसडर हैं, याद रखेंगे, और फॉरेन पॉलिसी स्टडी की हुई है उन्होंने, काफी इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व के धनी हैं। राजीव भाटिया के द्वारा इस किताब को लिखा गया। दोस्तों अहमदाबाद IPL franchise जिसको CVC capital ने यहाँ पे ऑन किया है, इसका नाम अब क्या पड़ गया है? अहमदाबाद IPL franchise जिसको CVC capital ने ऑन किया था दोस्तों, इसका नाम आपको देखने को मिलेगा गुजरात टाइटंस। क्या नाम है? गुजरात टाइटंस, ठीक है। क्या नाम है? गुजरात टाइटंस, याद रखें। IPL के बारे में आप जानते हैं, IPL की शुरुआत आपके भारत में 2008 में आपको देखने को मिली, याद रखिएगा। वर्तमान में अगर हम 2022 की बात करें तो टोटल IPL की टीम 10 है, याद रखेंगे।
10 टीम है ना, एक बार कंफर्म कर लेंगे, 10 टीम आपको देखने को मिलेंगी। और सबसे सक्सेसफुल टीम आज तक आईपीएल में कोई हुई है तो मुंबई इंडियंस हुई है, आपको पता होगा। मुंबई इंडियंस ने दोस्तों 5 बार खिताब आईपीएल का जीता है, ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके भारत में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों सीनियर ब्यूरोक्रेट्स एस किशोर साहब को एसएससी का चेयरमैन बनाया गया है। याद रखें मोस्टली टाइम जो आपकी एसएससी होता है उसके जो चेयरमैन होते हैं वो आपके आईएएस ऑफिसर होते हैं। तो 1989 बैच के दोस्तों सीनियर आईएएस ऑफिसर आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं कर रहे आप, how many of you, कितने लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है जी बताइए। हाँ जी, कितने स्टूडेंट्स ने वीडियो को लाइक नहीं किया? मजा नहीं आ रहा भाई? मजा आ रहा है ना, तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों एस किशोर साहब की यहाँ पे बात करेंगे, एस किशोर, ठीक है। तो एस किशोर आपके दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के आपके चेयरमैन बनाए गए हैं, याद रखेंगे। और एसएससी आप लोगों का फेवरेट ग्रुप बी की post, group C, group D की रिक्रूटमेंट करवाता है सेंट्रल लेवल पर। 4 नवंबर 1975 को स्थापना हुई दोस्तों, न्यू दिल्ली में इसका आपका हेडक्वार्टर है। और आपका DPOT के अंतर्गत department of personnel training के अंतर्गत आपका ये आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Economist Intelligence Units Democracy Index 2021 में भारत की क्या रैंक है? दोस्तों याद रखिएगा, आपसे पूछ रहा है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट्स के अनुसार जो प्रजातंत्र सूचकांक 2021 है इसमें भारत की रैंक क्या है? तो याद रखेंगे दोस्तों 46। और इसमें दोस्तों टॉप किया है आपके किसने? नॉर्वे ने। नॉर्वे की राजधानी क्या है दोस्तों? ओस्लो। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर 2021-22 रिपोर्ट के अनुसार जो कि दुबई एक्सपो में अनवील्ड की गई है आपकी, तो भारत की रैंक क्या है एक इजीएस्ट प्लेस के रूप में नए बिजनेस को स्टार्ट करने में? तो ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर की अगर हम बात करते हैं तो भारत की रैंक आपको बतानी है सबसे आसान स्थानों में नया व्यवसाय शुरू करने के लिए। दोस्तों नया व्यवसाय शुरू करने के लिए जो भारत की रैंक है वो फोर्थ रैंक आपको भारत को देखने को मिलेगी। और इसमें दोस्तों टॉप किया है आपकी सऊदी अरब ने। सऊदी अरब दोस्तों इसमें टॉप करा है इस रैंकिंग में, याद रखेंगे। क्लियर। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे कॉमस्कोर रिपोर्ट की। किसकी बात करेंगे दोस्तों? कॉमस्कोर रिपोर्ट की। कॉमस्कोर रिपोर्ट के अनुसार हाईएस्ट डिजिटल पेमेंट लगभग 45% पेनिट्रेशन फिनटेक कंपनी में दोस्तों किस कंपनी के द्वारा किया गया है? दोस्तों फिनटेक का मतलब होता है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। वो कंपनियां जो फाइनेंशियल सेक्टर में टेक्नोलॉजी का यूज करती हैं उनको फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी या फिनटेक कंपनी के नाम से जाना जाता है। जिस तरीके से दोस्तों वो कंपनियां जो एजुकेशन में टेक्नोलॉजी का यूज करती हैं उनको एडटेक कंपनी बोलते हैं, जैसे आपकी byjus exam prep. इसी तरीके से दोस्तों हमारी एगटेक कंपनी होती है, एग्रीकल्चर सेक्टर में आपके टेक्नोलॉजी का यूज करना एग्रीटेक के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे कॉमस्कोर रिपोर्ट के अनुसार पेटीएम आपका यहाँ पे हाईएस्ट डिजिटल पेमेंट करने वाली आपकी कंपनी आपको देखने को मिलेगी, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर बात समझ में आ रही है? पेटीएम आपको पता होगा दोस्तों 2010 में विजय शेखर शर्मा के द्वारा स्टार्ट की हुई company, Delhi college of engineering के आपके एलुमनाई विजय शेखर शर्मा अलीगढ़ से बिलोंग करते हैं, डीपीएस अलीगढ़ से पढ़े हुए हैं। हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ पे है इसका? नोएडा में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, brand ambassador and investor of Krishi network. दोस्तों कृषि नेटवर्क के ब्रांड एम्बेसडर और आपके इन्वेस्टर कौन है? तो आप सब लोगों को नाम पता होगा दोस्तों पंकज त्रिपाठी का। और जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा था एग्रीटेक, ये दोस्तों एग्रीटेक कंपनी है। एग्रीटेक का मतलब वो कंपनियां जो एग्रीकल्चर क्षेत्र में टेक्नोलॉजी का यूज करती हैं उनको एग्रीटेक कंपनी बोली जाती है। दोस्तों इस कंपनी को, कृषि नेटवर्क को स्टार्ट किया गया था आशीष मिश्रा और सिद्धांत भाई के द्वारा, ये कि एलुमनाई हैं दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर के एलुमनाई हैं, वहां से पढ़े हुए हैं। और इनका स्टार्टअप दोस्तों किसानों के डाउट्स का सॉल्यूशन करता है, उनको इंफॉर्मेशन सपोर्ट प्रोवाइड करता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है मुनीश्वर नाथ भंडारी को। किसको? मुनीश्वर नाथ भंडारी को नियुक्त किया गया है। इसके बाद दोस्तों टाटा सन्स के चेयरमैन के रूप में आने वाले 5 सालों के लिए किसको रीअपॉइंट किया गया है? तो टाटा सन्स के चेयरमैन के रूप में दोस्तों यहाँ पे अपॉइंट किया गया है नटराजन चंद्रशेखरन को। किसको? नटराजन चंद्रशेखरन को। इसके बाद ESPN cricket info test batting award 2021 किस भारतीय क्रिकेटर के पास पहुंचा? दोस्तों ESPN cricket info test batting award 2021 ये पहुंचा है आपके ऋषभ पंत के पास। किसके पास? ऋषभ पंत के पास आपको देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा। किसके पास? ऋषभ पंत के पास। इसके बाद दोस्तों इंडिया की जो हमारे गोवा शिपयार्ड लिमिटेड है, इसने fifth and final vessel of the 5 coast guard offshore patrol vehicle project ahead of contractual schedule the vessel has been named. Bharat की जो दोस्तों गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनी है, इसने 5 तटरक्षक अपतटीय गश्ती वाहन यानी कि आपके जो coast guard offshore patrol vehicle हैं तो उसका 5वां और अंतिम पोत अनुबंधित समय से पहले ही वितरित कर दिया। तो इसका नाम आपको बताना है दोस्तों, इसका नाम है ICGS सक्षम। ICGS का मतलब क्या होता है? Indian coast guard ship. ICGS का मतलब इंडियन कोस्ट गार्ड शिप की यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, याद रखेंगे। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? गोवा में, याद रखिएगा। और इसके चेयरमैन एंड MD कौन है आप लोगों के? भारत भूषण नागपाल। कौन है? भारत भूषण नागपाल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक बुक लिखी गई है अटल बिहारी वाजपेयी के ऊपर, इसका टाइटल है दोस्तों, किसने इस किताब को लिखा है? ठीक है दोस्तों, इस किताब को लिखा गया है सागरिका घोष के द्वारा। सागरिका घोष एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इस किताब को लिखा।
इनफैक्ट इन्होंने दोस्तों इंदिरा गांधी जी के ऊपर भी किताब लिखी है कि Indira most powerful prime minister. तो ये भी किताब किसने लिखी है? सागरिका घोष ने, याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट किताब है इनके द्वारा, जिसमें दोस्तों बायोग्राफी बताई गई है अटल बिहारी वाजपेयी जी की। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस हर साल भारत में कब मनाया जाता है? दोस्तों राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस की बात करेंगे तो हर साल आपका 12 फरवरी को हम मनाते हैं राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं? तो आप सबको पता होगा दोस्तों 13 फरवरी को मनाया जाता है आपका राष्ट्रीय महिला दिवस। क्यों मनाते हैं दोस्तों? क्योंकि इस दिन आपकी भारत की कोकिला, जिसको आप भारत की कोकिला के नाम से जानते हैं, तो याद रखेंगे दोस्तों श्रीमती सरोजिनी नायडू जी, ठीक है। सरोजिनी नायडू जी का बर्थडे 13 फरवरी को मनाया जाता है। ऐसी भारत की महान विभूति का जन्म 13 फरवरी 1889 में दोस्तों इनका जन्म हुआ था, याद रखेंगे, ठीक है। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से इनको फेमस है, सबको पता होगा, भारत की कोकिला के रूप में जानते हैं दोस्तों। इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू थी। आपसे कोई पूछे दोस्तों कि प्रथम महिला अध्यक्ष इंडियन नेशनल कांग्रेस की, तो एनी बेसेंट। भारतीय पूछे तो सरोजिनी नायडू। आपसे पूछे ग्रैंड ओल्ड वुमेन कौन है, तो आप आंसर क्या करेंगे? सरोजिनी नायडू आंसर करेंगे, राइट, ठीक है, याद रखिएगा। और आपको पता ही है आपकी पहली गवर्नर भी हैं दोस्तों, फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिया आपकी। अगला क्वेश्चन, विश्व रेडियो दिवस आपका हर साल कब मनाया जाता है? दोस्तों हर साल रेडियो दिवस हम मनाते हैं 13 फरवरी को। कब? 13 फरवरी को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बजाज ग्रुप के फॉर्मर चेयरमैन और उद्योग यहाँ पे बात कर रहे हैं उद्योगपति, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। दोस्तों very important personality Bajaj group के चेयरमैन माननीय श्री राहुल बजाज साहब, ठीक है। राहुल बजाज साहब काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं दोस्तों। पद्म भूषण अवार्ड से नवाजा गया था वर्ष 2001 में, ठीक है, पद्म भूषण अवार्ड से इनको नवाजा जा चुका है। इसके बाद बात करेंगे दोस्तों, एक नोबेल प्राइज विनर हैं आपके, जिनका नाम है ल्यूक मॉन्टेग्नियर, ठीक है। तो <clears throat> ये कौन थे ये आपको बताना है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट नेम है ल्यूक मॉन्टेग्नियर का। दोस्तों ये एक वायरोलॉजिस्ट थे। वायरोलॉजिस्ट का मतलब होता है वायरोलॉजिस्ट, लॉजी मतलब दोस्तों स्टडी, ठीक है, और वायरो मतलब यहाँ पे मतलब है दोस्तों वायरस से। One who studies about the virus, एक ऐसा पर्सन जो वायरस की स्टडी करता हो, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं? Virologist. And study of virus किसको बोलते हैं? वायरोलॉजी को बोलेंगे, ठीक है। दोस्तों इन्होंने किस चीज की खोज की थी, कोई बताएगा? एनीवन? दोस्तों इन्होंने डिस्कवर किया था HIV। क्या किया था? HIV virus की खोज की थी, ठीक है, जिससे आपका एड्स का, यहाँ पे जो एड्स है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, इसके बारे में पता चलता है। तो he is an virologist, काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, याद रखेंगे दोस्तों, पूछा जा सकता है पेपर में, याद रखें। दोस्तों मजेदार बात यह है, इन्होंने इनको नोबेल प्राइज से भी नवाजा जा चुका है।
मेडिसिन में इनको नोबेल प्राइज मिल चुका है मेडिसिन का वर्ष <clears throat> 2008 में, ठीक है, क्योंकि इन्होंने दोस्तों इस HIV virus की खोज की जिसके कारण एड्स आपको देखने को मिलता है। और वर्ल्ड एड्स डे कब होता है दोस्तों? याद रखेंगे 1 दिसंबर को आपका <clears throat> मनाया जाता है। यहाँ पे अंतरराष्ट्रीय यहाँ पे मिर्गी दिवस की बात कर रहे हैं, हर साल कब मनाते हैं? तो फरवरी का जो दूसरा सोमवार होता है, फरवरी का दूसरा सोमवार, सेकंड मंडे ऑफ फरवरी को दोस्तों आप अंतरराष्ट्रीय मिर्गी दिवस मनाते हैं, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट के डेवलपमेंट की अथॉरिटी ने अपना 36वां फाउंडेशन डे कब मनाया? तो बनाया दोस्तों 13 फरवरी को। एक बार और समझें, कृषि के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके एक्सपोर्ट के डेवलपमेंट की अथॉरिटी, ठीक है, ने जो 36वां फाउंडेशन डे मनाया वो कब मनाया दोस्तों? 13 फरवरी को मनाया था, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, इसरो ने दोस्तों अपनी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया, कहां से लॉन्च किया? सतीश धवन स्पेस सेंटर से। तो पहला ही क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों क्या याद रखना है कि सतीश धवन स्पेस सेंटर कहां पड़ता है? श्रीहरिकोटा में। और अर्थ को ऑब्जर्व करने वाली सैटेलाइट का नाम क्या है? तो याद रखेंगे दोस्तों EOS-04। क्या है? EOS-04 आपकी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है दोस्तों, याद रखिएगा। अरे समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? और स्पेशली उसको वेदर कंडीशन को मेजर करने के लिए लाया गया है, ठीक है, कि वेदर कंडीशन जो है उसमें ये इमेजेस यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश करे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, जो आपके केंद्रीय ऊर्जा मंत्री हैं RK Singh, इन्होंने अनाउंस किया था कि भारत जीरो डीजल यूज अचीव करेगा दोस्तों एग्रीकल्चर में, एंड यहाँ पे फॉसिल फ्यूल्स को रिप्लेस करेंगे हम रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा। तो कब तक ये टारगेट रखा गया है दोस्तों? यूनियन पावर मिनिस्टर ने ये जो जीरो डीजल यूज की बात की है तो हम 2024 तक इसको क्या कर लेंगे, अचीव कर लेंगे और रिन्यूएबल एनर्जी पर आ जाएंगे दोस्तों। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जो 9th annual ranking देखने को मिली टॉप 10 कंट्रीज की outside of the United State for leadership in energy and environmental design released by the US Green Buildings Council. तो दोस्तों US Green Building Council USGBC के द्वारा यहाँ पे लीड का मतलब क्या है? लीडरशिप किस चीज में? एनर्जी में और एनवायरमेंटल डिजाइन में। यहाँ पे कौन सी कंट्री ने, भारत की रैंक आपसे पूछ रहा है कि भारत की रैंक क्या है दोस्तों। <clears throat> जो भारत की रैंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी दोस्तों थर्ड। क्या रैंक है दोस्तों भारत की? आपकी थर्ड रैंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, पैसाबाजार.com ने दोस्तों कौन से बैंक के साथ यहाँ पे साइन किया है और ये पैसा ऑन डिमांड ऑफर कर रहा है। एक क्रेडिट कार्ड है दोस्तों जो पैसा बाजार प्लेटफॉर्म पर जो भी लोग हैं उनके लिए एक्सक्लूसिवली अवेलेबल किया जा रहा है। तो दोस्तों पैसाबाजार.com ने यहाँ पे जो पार्टनरशिप की है, ये पार्टनरशिप की है आपकी RBL bank के साथ, ठीक है। तो RBL bank के साथ पार्टनरशिप की है और ये क्रेडिट कार्ड पैसा ऑन डिमांड की यहाँ पे बात की कर रहा है, जो कि पैसा बाजार प्लेटफॉर्म पर यहाँ पे अवेलेबल होगा, याद रखेंगे। इसके बाद दोस्तों आपका Institute of Chartered Accountants of India ICAI, आप सबको पता होगा हमारे चार्टेड अकाउंटेंट्स के लिए यानी कि CA का एक इंस्टीट्यूट है दोस्तों। 2022-23 टर्म के लिए इसके प्रेसिडेंट किसको बनाया गया है? तो दोस्तों Institute of Chartered Accountants of India के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं देवाशीष मित्र साहब, ठीक है। देवाशीष मित्र साहब को प्रेसिडेंट बनाया गया है। आप सबको पता होगा सीए डे कब मनाते हैं? 1 जुलाई को मनाते हैं। 1949 को दोस्तों आपकी ICAI की स्थापना हुई थी, इसलिए 1 जुलाई को हम CA day, chartered accountants day भी मनाते हैं। हेडक्वार्टर इसका आपको देखने को मिलेगा दोस्तों न्यू दिल्ली में, याद रखेंगे, it's very important, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, वेदांता ने दोस्तों कौन सी कंट्री की फॉक्सकॉन कंपनी के साथ यहाँ पे टाई अप किया है और ये दोस्तों यहाँ पे ज्वाइंट वेंचर फॉर्म कर रहे हैं और भारत में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग करने की बात की जा रही है। दोस्तों जो फॉक्सकॉन कंपनी है आप लोगों की सबको पता होगा, ताइवान की कंपनी है दोस्तों। कहाँ की? ताइवान की कंपनी आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ भारत में सेमीकंडक्टर पर काम होगा। अगेन दोस्तों होलसेल प्राइस इंडेक्स आपसे पूछ रहा है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स आपका <clears throat> जो थोक मूल्य सूचकांक है दोस्तों आपका, वो कितना आपको देखने को मिला, कितना यहां पे गिरा, तो याद रखेंगे 12.96%। क्या होता है थोक मूल्य सूचकांक, देखने के लिए देखिएगा economic crash course class number 1 and 2, you will get all the information about WPI and CPI। ठीक है भैया, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे अभी, ठीक है जी, <clears throat> like नहीं कर रहे, राइट। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Central Board of Secondary Education CBSE के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों CBSE के जो चेयरमैन बनाए गए हैं उनका नाम है दोस्तों विनीत जोशी साहब। विनीत जोशी साहब को Central Board of Secondary Education का चेयरमैन बनाया गया है। इसके बाद दोस्तों यहां पे अपॉइंट किया गया है chairman of the Committee of Administrators which will run the Table Tennis Federation of India. Most important question for the particular your today months, मतलब जो फरवरी का आपका रहा।
Table tennis federation of India चलाने वाली प्रशासकों की समिति जो टेबल टेनिस ऑफ इंडिया को रन कर रही है, उसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों ये भूतपूर्व आपकी चीफ जस्टिस हैं आपकी कहां की, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की, जिनका नाम है गीता मित्तल, ठीक है। इनको यहां पे चेयरपर्सन बनाया गया है जो कमेटी है एडमिनिस्ट्रेटर की, जो table tennis federation of India को चलाएगी। Table tennis federation of India के अगर आपको चेयरमैन का नाम पता करना हो या फिर प्रेसिडेंट का नाम पता करना हो तो ये प्रेसिडेंट हैं दोस्तों आपके दुष्यंत चौटाला साहब। <clears throat> कौन है? दुष्यंत चौटाला साहब आपके प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेंगे, ये बात याद रखिएगा। क्लियर भैया, बात समझ में आ रही है? अगला question, Business Standard banker of the year award से किसको नवाजा गया? दोस्तों Business Standard banker of the year award से नवाजा गया है संदीप बख्शी को, ठीक है। संदीप बख्शी आपके आईसीआईसी बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं और इनको दोस्तों यहां पे Business Standard banker of the year से नवाजा गया, ये बात याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको ये बताना है उस मेल प्लेयर का नाम जिसको आईसीसी मेल प्लेयर अवार्ड से नवाजा गया जनवरी 2022 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखें दोस्तों कीगन पीटरसन की बात करेंगे। कीगन पीटरसन दोस्तों ये कौन से आपके देश के हैं? तो साउथ अफ्रीका के टेस्ट टीम के काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। अगर आपसे पूछे ICC female player of the month award किसको मिला, तो आईसीसी का जो female player of the month award से नवाजा गया वो हीथर नाइट को नवाजा गया। ये दोस्तों आपकी इंग्लैंड की वुमेन टीम की कैप्टन है हीथर नाइट, राइट। आगे क्वेश्चन आपका बनता है humane how the United States abandoned peace and reinvented war. तो यहां पे एक किताब है दोस्तों किस तरीके से how the United States abandoned peace and reinvented war. तो इस किताब को यहां पे लिखने वाले कौन है? तो याद रखिएगा सैमुअल मोयान। सैमुअल मोयान के द्वारा दोस्तों एक इस किताब को लिखा गया humane how the United States abandoned peace and reinvented war. दोस्तों अंतरराष्ट्रीय बचपन कैंसर दिवस हर साल कब मनाया जाता है? याद रखेंगे दोस्तों अंतरराष्ट्रीय बचपन कैंसर दिवस हर साल 15 फरवरी को हम यहाँ पे अवेयर करने के लिए इसको सेलिब्रेट करते हैं, बनाते हैं। बप्पी लहरी जी की दोस्तों मृत्यु हुई थी, आप सबको पता होगा। बप्पी लहरी एक म्यूजिक कंपोजर और एक सिंगर के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे थे, दोनों ऑप्शन करेक्ट हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कौन से बैंक ने एमओयू साइन किया है असम राइफल के साथ, ठीक है। और असम राइफल आपके भारत में सबसे ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स आपको देखने को मिलेगी, जो प्रोवाइड कर रही है central forces salary package. Central forces जो है हमारी, उनको सैलरी पैकेज यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है। जो भी आपके असम राइफल्स के जितने भी पर्सनल्स हैं, चाहे वो सर्व कर रहे हों चाहे वो रिटायर्ड हो गए हों। तो दोस्तों याद रखें यहाँ पे <clears throat> एमओयू जो साइन किया जा रहा है असम राइफल के साथ, ये बैंक ऑफ बड़ौदा साइन कर रही है, ठीक है। तो ये एक central force salary package create करेगी। तो असम राइफल के जो भी हमारे लोग हैं, जो भी इससे जुड़े हुए हमारे फोर्सेस से सदस्य हैं, उनको यहाँ पे कई सारी चीजों में सुविधाएं, बैंकिंग फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, गेमिंग ऐप जो 823 है, इसके ब्रांड एम्बेसडर यहाँ पे किसको बनाया गया है? दोस्तों शाहरुख खान साहब को आपके ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है गेमिंग ऐप 823 का। इसके बाद बात करेंगे भारत का पहला, इंडिया का पहला नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर कौन है? दोस्तों भारत के सबसे पहले समुद्री सुरक्षा समन्वयक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये आपके भूतपूर्व यानी कि रिटायर्ड वाइस एडमिरल हैं, इनका नाम है जी अशोक कुमार। इनको भारत के पहले समुद्री सुरक्षा समन्वयक के रूप में नियुक्त किया गया है भारत सरकार के द्वारा, याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, किस बैंक ने दोस्तों अभी 3 अवार्ड्स यहां पे अभी प्राप्त किए हैं, और वो भी 17वें वार्षिक banking technology conference and awards में, ठीक है, 2020-21 नेक्स्ट जेन यानी कि नेक्स्ट जनरेशन बैंकिंग। दोस्तों ये 3 अवार्ड प्राप्त किए हैं आपके कर्नाटक बैंक ने। आपसे कर्नाटक बैंक एक बार और आया, याद रखिए दोस्तों इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा मैंगलुरु, मैंगलुरु में। और मैंगलुरु कहां पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। इसके अगर आपसे कोई MD and CEO पूछ ले तो याद रखिए दोस्तों महाबलेश्वरम, क्या बोला? महाबलेश्वर MS इसके कौन है? MD and CEO है। दोस्तों पहली first FIFA club world cup यहां पे जीता है, किसने जीता है? और यहां पे दोस्तों ब्राजील के पाल्मेरास को अतिरिक्त समय में हराकर पहला फीफा क्लब विश्व कप जीता गया। दोस्तों ये जीता है आपके चेल्सी ने। किसने जीता है? चेल्सी ने जीता है, याद रखेंगे। अच्छा एक चीज ध्यान रखें सारे स्टूडेंट्स, अगर आपसे कोई पूछे कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहां पे होगा, तो याद रखें दोस्तों कतर में होगा। कतर की राजधानी क्या है? दोहा है। आपसे पूछे फीफा वर्ल्ड कप 2026 कहां पे होगा, तो याद रखें दोस्तों 3 जगह होगा, कनाडा में, मैक्सिको में और यूएस में। आपसे पूछें दोस्तों वुमेन वर्ल्ड कप कहां पे होगा 2023 का, तो जो महिला विश्व कप है 2023 का, ये आपको देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड में। कहां देखने को मिलेगा? ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद यहां पे बात करेंगे किसने दोस्तों किताब लिखी है dignity in a digital age making tech work for all of us. ये किताब है दोस्तों dignity in a digital age, यानी कि जो डिजिटल युग चल रहा है उसमें किस तरीके की डिग्निटी की बात कर रहे हैं और टेक वर्क सबके लिए हो, इस किताब के लेखक कौन है? तो दोस्तों याद रखिएगा इस किताब के लेखक हैं रो खन्ना। कौन है? रो खन्ना के द्वारा दोस्तों इस किताब को लिखा गया। आपसे पूछ रहा है waste to wealth creation programme महिलाओं के लिए सुंदरवन वेस्ट बंगाल में किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च किया गया? दोस्तों वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन, यानी कि जो वेस्ट है उससे वेल्थ क्रिएट करने की बात की जा रही है, और ये यहाँ पे सिडबी के द्वारा, जो कि हमारे भारत में इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट बैंक के लिए आपको देखने को मिलेगा, जिसका हेडक्वार्टर दोस्तों लखनऊ में देखने को मिलेगा। इसने यहाँ पे waste to wealth creation programme Sundarban में जो महिलाएं हैं वेस्ट बंगाल में उनके लिए चलाया है। <clears throat> ये बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें से कौन सा राज्य है दोस्तों, और ये भारत का 14वां राज्य है जिसने सिडबी के साथ पार्टनरशिप की है, जिससे वो अपने एमएसएमई सेक्टर को मजबूत करेगा। तो भारत का 14वां राज्य दोस्तों जिसने भारतीय लघु उद्योग विकास के साथ माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज क्षेत्र को मजबूत करने के लिए भागीदारी करने के लिए टाई अप किया है, तो वो है दोस्तों आपका प्यारा बिहार। बिहार के द्वारा दोस्तों ये टाई अप किया गया, ये बात याद रखिएगा। अरे बोलो, बात समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? समझ में आ रही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने <clears throat> हाल ही में वर्ष 2022-27 के लिए एक नई बायोटेक्नोलॉजी पॉलिसी आपकी घोषणा की है और इसका उद्देश्य आत्मनिर्भर भारत को दोस्तों प्राप्त करना है? तो कौन से राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा बायोटेक्नोलॉजी पॉलिसी 2022-27 के लिए लॉन्च की गई है और जिसका उद्देश्य आत्मनिर्भर भारत को अचीव करने का रखा गया है? अरे बताएं भाई, शिखा कुमारी, ज्योति, अर्पिता, वैशाली, प्रियंका प्रियदर्शनी। दोस्तों अगर मैं बैठा हुआ हूं तो आपको भी बैठना है, हैं? बोलो, जब मैं बैठ सकता हूं तो आप नहीं बैठ सकते? बैठ सकते हैं ना। तो पढ़ाई करें बेहतरीन तरीके से, तभी चीजें आपकी और मजेदार होंगी, क्लियर होंगी, आपको भी दोस्तों अच्छा लगेगा पढ़ के, हर चीज को समझ के। बताइए दोस्तों क्या आंसर होगा। याद रखें दोस्तों गुजरात, ठीक है। गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री कौन है आपके, आप सबको पता ही है दोस्तों। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र पटेल साहब की यहाँ पे क्या करेंगे, बात करेंगे। इसके बाद बात करेंगे अगला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री दोस्तों भारत के यूपीआई प्लेटफॉर्म को अपनाने वाला पहला देश बन गया है? भारत के यूपीआई प्लेटफॉर्म को अपनाने वाला पहला देश है दोस्तों आपका नेपाल। नेपाल पहला देश है जो भारत की यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सिस्टम को अपनाएगा। कौन से यहां पे दोस्तों बैंक के द्वारा, ये कौन सा बैंक दोस्तों दुनिया का पहला बैंक बन गया है जिसने मेटावर्स में दुकान स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो कौन सा बैंक दोस्तों मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला दुनिया का पहला बैंक बन गया है? जरा बताने की कोशिश करें, बताइए। मेटावर्स जानते हैं दोस्तों, मेटावर्स मैंने आपको क्लास में बताया था और इसकी वीडियो जरूर देखें दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों एक वर्चुअल यूनिवर्स तैयार किया जा रहा है, मतलब एक ऐसा यूनिवर्स जहां पे आप आंखों में चश्मा लगाओ और सब कुछ कर लो, एक्सेस, दुकान पे शॉपिंग कर लो, हैं, कोई बैंक में जाके नौकरी कर लो, सब्जी ले आओ, कुछ भी कर लो, गेम खेल लो। तभी तो दोस्तों जो फेसबुक है ये आपका मेटा के नाम से जाना जा रहा है, आप सबको पता होगा। तो दोस्तों ये कंपनी है आपकी जेपी मॉर्गन, ठीक है। जेपी मॉर्गन वर्ल्ड की पहला बैंक है दोस्तों जिसने मेटावर्स में शॉप स्थापित करने वाला ये पहला बैंक बन गया है। <clears throat> सेबी ने दोस्तों यहाँ पे प्रोविजन एक डिसाइड किया है, एक प्रोविजन कि ये जो एमडी और सीईओ का जो रोल है दोस्तों उसको सेपरेट करने की बात की जा रही है और वॉलेंट्री कर रहे हैं। आपसे पूछ रहे हैं सेबी के वर्तमान चेयरमैन कौन है, ठीक है। और आप सबको पता होगा दोस्तों सेबी के वर्तमान चेयरमैन चेंज हो चुके हैं, आपको सही नाम बताना है। तो इसमें ऑप्शंस में लिखे नहीं लिखे, नहीं लिखे ना, तो आप बताएं दोस्तों सेबी के वर्तमान चेयरमैन कौन है। He is not the chairman right now, Ajay Tyagi chairman नहीं है। सेबी के आपको याद रखना है हेडक्वार्टर मुंबई में आपको देखने को मिलेगा। कहां पे दोस्तों? मुंबई में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों जियो प्लेटफॉर्म ने 25% स्टेक आपका एक्वायर किया है US based deep tech startup company Two Platform. तो टू प्लेटफॉर्म जो है दोस्तों, जो डीप टेक स्टार्टअप कंपनी है, उसमें 25% की जो हिस्सेदारी है वो कितने रुपए की आपको देखने को मिलेगी दोस्तों? ये हिस्सेदारी है दोस्तों आपकी $15 मिलियन की। कितने की? $15 मिलियन की आपकी हिस्सेदारी आपको देखने को मिलेगी, याद रखिएगा। अरे ठीक है, बात समझ में आ रही है। कितने की? $15 की। एक मिनट देखते हैं अगला क्वेश्चन जी। ट्विटर ने दोस्तों यहां पे भारत में अपनी टिप्स सुविधा के समर्थन में सुधार करने के लिए किस कंपनी के भुगतान गेटवे के साथ भागीदारी की? दोस्तों आप ट्विटर पे अपने पसंदीदा, ट्विटर पे जो आपके पसंदीदा कोई भी जिनको आप फॉलो कर रहे हो उनको आप टिप्स फीचर है उनको आप पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट गेटवे आपका ट्विटर पर देखने को मिल जाएगा, आप उनको यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। तो पेटीएम ने दोस्तों ये गेटवे तैयार किया है जो टिप्स फीचर आपको ट्विटर के माध्यम से देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Khadi and handicraft of Bihar के ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? दोस्तों खादी और हस्तशिल्प का ब्रांड एम्बेसडर बिहार का बनाया गया है आपके मनोज तिवारी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी कंट्री की एयरफोर्स किस देश की वायुसेना के साथ जो यूएसए है, अमेरिका है, संयुक्त वायु अभ्यास कोप साउथ 22 आयोजित करेगा? दोस्तों यहां पे याद रखिएगा कोप साउथ 22 की बात कर रहे हैं तो कौन सी कंट्री की एयरफोर्स के साथ यूएस यहां पे ज्वाइंट एक्सरसाइज यहां पे करेगा? तो याद रखिएगा that is Bangladesh. किसके साथ करेगा दोस्तों? बांग्लादेश के साथ करेगा कोप साउथ 22। ये बात याद रखें, ज्वाइंट आपकी क्या है, ये एयर एक्सरसाइज आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों जो चीफ मिनिस्टर हैं बिहार के, ठीक है, इन्होंने अनाउंस किया है कि इस पर्टिकुलर डेट को हम शहीद दिवस के रूप में याद करेंगे। बताइए, तो बिहार के मुख्यमंत्री जी के द्वारा इस पर्टिकुलर डेट को शहीद दिवस के रूप में मनाए जाने की बात की गई है। तो याद रखिए दोस्तों, 15 फरवरी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने घोषणा की है कि 15 फरवरी को अब शहीद दिवस के रूप में क्या है दोस्तों, मनाया जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, 90 साल पहले की बात है, 34 फ्रीडम फाइटर्स जो थे आपके, उनको मारा गया था यहाँ पे, ठीक है। तो उनकी याद में, ठीक है, कि उनको कभी उस चीज का, मुंगेर टाउन में आपको पता होगा, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट जो है बिहार का, उसमें तारापुर शहर में आपके कुछ 34 फ्रीडम फाइटर्स को क्या था दोस्तों, उनको मारा गया था, ठीक है, 90 साल पहले पुलिस के द्वारा। तो फ्रीडम फाइटर्स ने जो देश को सहयोग दिया, राष्ट्र को, राज्य को सहयोग दिया, उनको याद करना जरूरी था। तो इसके लिए दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे इनको याद करते हुए 15 फरवरी को शहीद दिवस मनाए जाने की बात की है। दोस्तों ये बहुत बड़ा एक मास केयर था, एक नरसंहार काफी बड़ा था। जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 के बाद ये होने वाला काफी इंपॉर्टेंट, मतलब आप बोल सकते हैं कि हिस्ट्री में आपको देखने को मिलेगा, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। तो that's it for today दोस्तों। फरवरी 2022 हमारा समाप्त होता है। आज की क्लास में कितने क्वेश्चंस हो गए एक बार बता दीजिएगा दोस्तों। किसी स्टूडेंट्स ने क्वेश्चंस नोट डाउन करे हो तो आज की क्लास में टोटल क्वेश्चंस कितने हो गए? तो हमारे फरवरी 2022 हमने कंप्लीट कर ली है। मैं उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ गया होगा सारा। पीडीएफ आपको आज ही मिल जाएगी क्लास के माध्यम से, ठीक है। फरवरी का पार्ट 1 जरूर देख लें एक बार, और नेक्स्ट वीक हम डिस्कस करेंगे दोस्तों जनवरी 2022 की करंट अफेयर्स, ठीक है। नेक्स्ट वीक हम क्या करेंगे, जनवरी 2022 की आपकी ये क्या करेंगे, हम करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिएगा, thank you so much and may God bless you all. अच्छे तरीके से पढ़ाई करें और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस टाइम तक क्लास को मोटिवेट कर रहे हैं और खुद भी मोटिवेट हो रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, thank you so much.